Hello and welcome back dear students to Unacademy JEE channel. I am Sameer Chincholikar, your mathematics mentor, and this is JEE Live Daily 3.0, जहां पर आज हमारा functions का लेक्चर नंबर 4 है। इसके पहले हमने यहाँ पे functions के अंदर जो डिस्कशन कर लिए हैं वो मैं आपको याद दिला देता हूँ। हमने यहाँ पर जो है थोड़ा बहुत रिलेशंस के बारे में आइडिया लिया था। उसके बाद में हमने यहाँ पर जो है modulus function का डिस्कशन स्टार्ट किया है। उसके पहले हमने अपने वेवी कर्व मेथड को भी बड़े अच्छे तरीके से पूरे एक लेक्चर के अंदर डिवोशन के साथ में पढ़ा है, ठीक है। अगर आप यहाँ पर रेगुलर नहीं है Unacademy JEE चैनल के ऊपर बच्चों, तो आपने यहाँ पे सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपको JEE लेवल तक का पूरा कंटेंट बहुत अमेजिंग तरीके से मिल रहा है। हम इसके पहले दो बार आपको ये दे चुके हैं कंटेंट, लेकिन हम यहाँ पे इंप्रूव करते रहते हैं और आपको यहाँ पे 3.0 में और भी अमेजिंग तरीके से सारी चीजें पढ़ा रहे हैं। So make sure that you follow all the live lectures of all the educators जो यहाँ पर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में आपकी मदद कर रहे हैं। आज यहाँ पर आपका मॉडुलस का जो सेकंड पोर्शन डिस्कस होने वाला है उसके अंदर हम क्या क्या डिस्कस कर लेंगे आज के ही लेक्चर के अंदर। आज के लेक्चर के हम यहाँ पे बच्चों modulus equations and modulus inequalities दोनों ही सॉल्व करना सीख लेंगे, ठीक है। So today's lecture is going to be a very very important lecture, क्योंकि इनइक्वालिटीज जो सॉल्व करना बच्चा सीख लेता है वो क्या निकाल पाता है, वो functions की डोमेन के क्वेश्चंस सॉल्व कर पाता है, ठीक है। तो मेक श्योर कि आप आज के लेक्चर के अंदर जो चीजें सिखाई जा रही हैं उसको बहुत अच्छे तरीके से समझें, ठीक है। जितने अच्छे तरीके से हम यहाँ पर मॉडुलस पढ़ रहे हैं वैसे हम यहाँ पे आगे लॉग फंक्शन और भी कई सारे यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट functions है वो सभी इसी पर्टिकुलर functions चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। So make sure that you are regular, और आप अगर यहाँ पर रेगुलर है तो अपने दोस्तों को भी यहाँ पर जोड़ो साथ में, आप शेयर करो अपने लेक्चर्स को with hashtag jee live daily. और आपको यहाँ पर एक काम तो बच्चों जरूर करना है, आपको यहाँ पर लाइक बटन प्रेस करना है, which is the only price that you need to pay for all the JEE Live Daily 3.0 sessions. और साथ ही साथ यहाँ पर बच्चों आप अगर मेरे साथ में फर्दर कनेक्टेड रहना चाहते हो तो आप मेरे साथ इंस्टाग्राम के ऊपर जुड़ सकते हो समीर अंडरस्कोर I T R के साथ में, वहां पर भी आपके साथ में लाइव इंटरेक्शंस करके मुझे काफी मजा आता है। और आपको यहां पर अभी भी नहीं पता तो आप यहां पर मेरे प्रोफाइल के ऊपर जाके देख सकते हो कि बच्चे वहां पर किस तरीके से इंटरेक्ट करते हैं, कैसे क्लास अटेंड करते हैं। आप अगर मेरे प्रोफाइल के ऊपर जाओगे ऑन Unacademy सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म तो वहां पर आप देखोगे कि ऑलरेडी 75,000 से ज्यादा बच्चे फॉलो कर रहे हैं। आप भी यहां पर फॉलो करो ताकि आपके पास में मेरी जो भी क्लासेस है उनका नोटिफिकेशन फर्स्ट हैंड आपको मिल जाए। कई सारी क्लासेस वहां पर बच्चों फ्री भी होती हैं और कुछ वहां पे कोर्सेज जो हम लॉन्च करते रहते हैं उनका भी नोटिफिकेशन आपको राइट टाइम मिलता रहेगा। और अगर आप यहाँ पे टेलीग्राम चैनल के ऊपर रहोगे तो आपको यहाँ पर फिर से कनेक्टेड फीलिंग आएगी, जहां पर आपके साथ में हम रेगुलर बेसिस पे notes भी शेयर करते हैं, ठीक है। आपके पास में लेकिन अगर इस लिंक का एक्सेस नहीं है तो भाई सबसे पहले आपने इसको चेकआउट कर लेना चाहिए। Live daily dot M E slash J के ऊपर आपको यहाँ पर सारा का सारा कंटेंट एक साथ सिस्टमैटिक मैनर में मिल रहा है। 3.0 के जो आपके लेक्चर्स है वो भी हमने यहाँ पर जो है आपको देना स्टार्ट कर दिए हैं, ठीक है। तो one single link can solve all your problems. Make sure that you have this as a bookmark in your browser, right, या फिर इसको पिन करके रख लो जिसको आप यहाँ पे बड़े ही आसानी से एक्सेस कर पाओगे, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे जानना चाहते हो हमारा नेक्स्ट लेवल ऑफ रिकमेंडेशन क्या होता है, तो बच्चों Unacademy सब्सक्रिप्शन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपकी जो Unacademy JEE की टीम है वो तो पढ़ा ही रही है, लेकिन साथ साथ वहां पे इंडिया के और भी टॉप एजुकेटर्स हैं। अपार्ट फ्रॉम गुड एजुकेटर्स, यहां पर अच्छी बात क्या है कि सिस्टम यहां पे इस तरीके से बना है कि आपको डाउट क्लियरिंग सेशंस बहुत अच्छे तरीके से जो है अटेंड करते आते हैं, आपको टेस्ट सीरीज देते आती है, आपको एजुकेटर्स साथ में इंटरेक्ट करते आता है, फिर पढ़ते आता है। So that in all creates a great atmosphere for learning. तो आप यहाँ पे सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म ज्वाइन करने के बारे में सोच सकते हो। और आपको पता होगा यहां पर कि इस बार ब्रतिन ने 100 परसेंटाइल लाके दिखाया है। वैसे ही उसके साथ साथ यहाँ पर इतने सारे उसके साथी हैं जो 99 प्लस परसेंटाइल पे बैठे हैं, ठीक है, which makes us really really proud about the system that is generated. और जो यहाँ पर बच्चे जिस तरीके से यहाँ पर पढ़ाई कर रहे हैं वो यहाँ पर एक आ, मिसाल कायम कर रहा है कि ऑनलाइन एजुकेशन अब यहाँ पर जो है रिजल्ट भी निकाल सकता है, ठीक है। And you could be among those students as well. Unacademy JEE के भी यहाँ पर बच्चों जो स्टूडेंट्स रहे हैं उन्होंने बहुत अमेजिंग चीजें करके बताई। इनफैक्ट ब्रतिन जो है उसने भी यहाँ पर इनिशियल दो महीने जो है Unacademy JEE चैनल के ऊपर पढ़ाई करी थी, फिर वो ट्रांजिशन किया था Unacademy सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म के ऊपर। तो आप ऑलरेडी जो है फर्स्ट स्टेप के ऊपर तो हो ही। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो पूरा आप अगर यहाँ पर पढ़ाई करोगे तो भी यहाँ पर आप बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हो। सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म हम रिकमेंड इसलिए करते हैं क्योंकि वहां पर आपको एक बहुत अच्छा फ्लो और एक एंटायर इकोसिस्टम मिलता है जिसकी मदद से आप यहाँ पर जो है बिना किसी आलस के, है ना, एक्स्ट्रा मोटिवेशन के साथ में अपनी पढ़ाई आगे बढ़ा पाते हो, ठीक है। समीर लाइव के साथ में ज्वाइन करोगे तो आपको यहाँ पे मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट भी मिलेगा और यहाँ पर आप डिसाइड कर सकते हो आपको कितने समय के लिए सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म ज्वाइन करना है। That entirely depends on you by the way. लेकिन अगर हमारे रिकमेंडेशन फिर से आप देखना चाहोगे तो वो ये है कि ग्यारहवीं वाले बच्चे या फिर जो उनसे भी जूनियर हैं उन्होंने दो साल का सब्सक्रिप्शन लेना चाहिए ताकि आप यहाँ पे स्प्रेड आउट करके अपनी पूरी पढ़ाई कर पाओ। और अगर आप लेकिन अगर बारहवीं में जा चुके हो तो आपके उसमें बच्चों ज्यादा समय नहीं है, आपको एक साल के अंदर ही सब कुछ सीखना होगा। सो टेक वन ईयर सब्सक्रिप्शन ताकि आप यहाँ पर जो है अपनी पढ़ाई पूरी तरह से कर पाए, ठीक है। So with that information let us start our discussion. आज का डिस्कशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है जहां पर हम इक्वेशंस को सबसे पहले सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। मॉडुलस इक्वेशन, हम यहाँ पे जो है कई सारे टाइप की इक्वेशंस ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं, है ना। हम यहाँ पर जो है इसके पहले लीनियर इक्वेशंस बहुत बचपन में सॉल्व कर चुके हैं, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर क्वाड्रेटिक इक्वेशंस भी दसवीं में सॉल्व करके आए हुए होते हैं, ठीक है। सो यहाँ तक इक्वेशंस में हमें कोई दिक्कत नहीं है। मॉडुलस अभी अभी हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ लिया है, तो मॉडुलस का भी आइडिया हमारे दिमाग में बहुत ताज़ा है। अब इन दोनों चीज़ों को आपको क्लब करना है, है ना। मतलब इस बार क्या होगा, आपको यहाँ पर एक्स के अंदर कोई एक इक्वेशन दी हुई होगी जिसके अंदर मॉडुलस वगैरह भी कहीं ना कहीं लगा हुआ होगा और आपको सॉल्व करके बताना है कि एक्स की क्या क्या वैल्यूज आ सकती हैं, ठीक है। Let us try to start off with a very basic question जहां पर आपको मॉडुलस इक्वेशन जो है अप्लाई करते आएगी, है ना। लेकिन अगर आप यहां पे बेसिक आइडिया अगर लेना चाहते हो तो थोड़ा सा यहां पर थ्योरी में आपको बताता हूं कि यहां पर आपने सोचना कैसे है, ठीक है। Even before you start off with the question छोटा सा यहां पर अंडरस्टैंडिंग ले लो। आप यहां पर सोचो कि आपके उसमें सवाल किस तरीके से आ सकता है। So this is one pattern of question जो आपको यहां पे मिल सकता है कि आपको यहां पर एक्स में कोई तो एक एक्सप्रेशन लिखा हुआ दिखाई देगा। आपको यहां पर अब ये एक्सप्रेशन जो है एफ एक्स की तरह देखने की आदत डाल देना चाहिए। अब ये जो एफ एक्स है आपका, ये हो सकता है एक्स स्क्वायर माइनस वन हो, हो सकता है कि टू एक्स प्लस वन हो, लेकिन एक्स में कोई ना कोई एक्सप्रेशन लिखा हुआ होगा जिसके ऊपर मॉड लगा है, ठीक है। अगर ये एक्सप्रेशन मॉड वाला किसी कांस्टेंट के साथ में कंपेयर्ड है और आपका अगर कांस्टेंट का वैल्यू ए है, देन इन दैट केस यहां से दो ही पॉसिबिलिटी बेसिकली बन सकती है अपनी इक्वेशन को आगे प्रोसीड करने के लिए, ठीक है। क्यों? क्योंकि मॉड यहां पर ए कब कब बनेगा आप सीधे सीधे सोच सकते हो। आपने यहां पर अंदर जो एफ एक्स लिखा हुआ है अगर वो a के बराबर हो जाता है तो उसका मॉड भी a के बराबर होगा ना। सोच के देखो, अगर आपने यहां पर इस इक्वेशन को सॉल्व करने का सोचा mod of f x is equal to a, तो मैं यहां पर आपको ये कह रहा हूं कि आपका ये इक्वेशन सेटिस्फाई कब होगा, जब आपका अंदर वाला क्वांटिटी सीधे सीधे ए के बराबर हो जाएगा, तब ये बात क्लियर हो जाएगी कि मॉड लेने पर भी ए ही आएगा, इक्वेशन आपकी सेटिस्फाई हो जाएगी। So we have a simple equation जिसके अंदर अब मॉड नहीं है, इसको सॉल्व करके आप अपना एक्स का वैल्यू निकाल सकते हो, ठीक है। दूसरा सिनेरियो जो आप यहां पे फर्दर सोच सकते हो क्या है कि यार ये जो अंदर वाला एक्सप्रेशन है ना आपका, वो किसके बराबर हो जाए, अंदर वाला एक्सप्रेशन आपके यहां पर माइनस ए के बराबर हो जाए तो भी चलेगा, क्योंकि अल्टीमेटली तो मॉड लगा के हम यहां पे इक्वेशन क्रिएट कर रहे हैं ना। अगर ये अंदर वाली क्वांटिटी माइनस ए के बराबर हो जाती है तो भी आपकी इक्वेशन क्या हो जाएगी, माइनस ए का mod is equal to a is a true statement. तो ये भी आप यहां पे कर सकते हो अपने इक्वेशन के आंसर तक पहुंचने के लिए। हमें दोनों करना होंगे, ठीक है। हमेशा सॉल्व करते समय हमें इस तरह से सॉल्व करना होगा कि एफ एक्स जो है या तो हम डायरेक्टली ए के साथ में कंपेयर कर लेंगे या फिर एफ एक्स हम यहाँ पे माइनस ए के साथ में कंपेयर कर लेंगे। लेकिन यहाँ पर आपको फिर से एक बार मैं याद दिला देता हूं कि ये हम कर पाएंगे अगर हमारे पास में राइट हैंड साइड में कांस्टेंट नंबर होगा तो। राइट हैंड साइड में अगर आपके पास में कांस्टेंट नंबर है then we will create two equations further, या तो f x directly equal to minus a या फिर f x directly equal to a, and then we will start the solution. Let us try to apply this. कभी-कभी क्या होता है ना कि थ्योरी में जब हम चीजें बोल रहे होते हैं विदाउट, uh, है ना नंबर्स, हमें यहाँ पे जो है कई बार इतनी फील नहीं आती है कि यार यहाँ पे एक्चुअली करना क्या है। So let us try to apply this in one of the questions. Right out. Uh, यहां पर आपको अगर कोई दे रहा है कि x प्लस सेवन का मॉड इज इक्वल टू थ्री, तो हमें यहाँ पे x की वैल्यू कितनी मिलेगी, है ना। सिंपल सा यहां पर मैंने आपसे सवाल पूछा है, ट्राई इट आउट एवरीवन, ठीक है। कई सारे अमेजिंग क्वेश्चंस आज के लेक्चर में हम करने वाले हैं, लेकिन स्टार्ट तो हमेशा हम बेसिक से ही करते हैं ना, एज यूजुअल। आपने यहाँ पर नोटिस किया होगा कि हम यहाँ पर जो फ्लो ऑफ क्वेश्चंस है वो काफी ध्यान से सिलेक्ट करते हैं ताकि यहाँ पर हर लेवल का बच्चा जो है वो बात को समझ पाए, पकड़ पाए, है ना। तो आज आगे चलते चलते आपको यहाँ पे बहुत ही अमेजिंग इक्वेशंस के क्वेश्चंस भी सॉल्व करने के लिए इसका मतलब मिलने वाले हैं। But let start with this. तो x प्लस सेवन का मॉड अगर आपको थ्री के बराबर चाहिए तो आप यहां पर क्या-क्या सोच सकते हो। आप दो ही तरीके से यहां पर जो है अपनी इक्वेशंस बना सकते हो, ठीक है। आप ये बोल सकते हो कि आपका x प्लस सेवन जो है, जो आपने यहां पे fx अंदर लिखा हुआ है, उसकी वैल्यू ओवरऑल थ्री हो जाए, या फिर x प्लस सेवन जो आपने अंदर लिखा हुआ है उसकी वैल्यू माइनस थ्री हो जाए, उसकी वैल्यू थ्री हो जाए या फिर उसकी वैल्यू माइनस थ्री हो जाए। And this is how we can actually solve this question. Alright, तो यहां पर कई बार ना बच्चे अपना शॉर्टकट क्रिएट कर लेते हैं। वैसे इसका आंसर निकालना कोई बड़ी बात नहीं होना चाहिए। यहां से हमारे पास में आंसर आता है कितना, माइनस फोर, और यहां से हमारे पास में आंसर कितना आता है, यहां से हमारे पास में आंसर आता है x equal to minus ten. क्या ये दोनों ही आंसर्स एक्सेप्टेबल हैं? क्या हम यहाँ पे इक्वेशन के अंदर अगर माइनस फोर डालेंगे तो थ्री के बराबर आपको यहाँ पे इक्वेशन सेटिस्फाई होते हुए मिलेगी? बिल्कुल मिलेगी। अगर आप यहाँ पे x की वैल्यू माइनस टेन डालते हो तो भी आपकी इक्वेशन यहाँ पे सेटिस्फाई होते हुए आपको मिलेगी। So we have successfully solve this equation. अब कई बार बच्चे यहाँ पर जो है इस आइडिया के साथ में, अ, कंफर्टेबल फील करते हैं कि आप मॉड ओपन करो और राइट साइड में प्लस माइनस लगा लो, ठीक है। वो लिखने की जरूरत थोड़ी, हमने अल्टीमेटली किया वही है।
मॉड हटा के राइट साइड में प्लस माइनस लगा लो। This is another way of looking at the solution. करना तो आपको वही है, है ना। Another way of looking at the solution could be कि आपने यहां पर मॉड हटाया और इस साइड प्लस माइनस लगा लिया, ठीक है। तो यहां से आप फिर से आप प्लस माइनस एक ही इक्वेशन में सॉल्व थोड़ी कर पाओगे, आपको एक बार प्लस के लिए अलग इक्वेशन बनानी पड़ेगी, माइनस के लिए अलग इक्वेशन बनानी पड़ेगी। तो वही तो आपने यहां पर किया है। तो even if you try to look at the question in this manner, आपको अल्टीमेटली करना तो यही पड़ेगा, आपको करना तो यही पड़ेगा। बात समझ में आ रही है सर बच्चों को? Minus four and minus ten, जल्दी से यहाँ पे आपके आंसर्स अगर निकलते जा रहे हैं तो आप क्या कर सकते हो, आप यहां पर आप क्या कर सकते हो, आप यहां पर लाइव चैट में रिपोर्ट कर सकते हो। जैसे कि यहां पे शिवम रिपोर्ट कर रहा है और चंदन रिपोर्ट कर रहा है, बिल्कुल तन्मय रिपोर्ट कर रहा है। माइनस टेन और माइनस फोर आपके यहां पर आंसर्स हैं, ठीक है। ऑलराइट, सो आगे बढ़ते हैं यहां पे और देखते हैं कि क्या हम इसी लॉजिक के बेसिस पे और थोड़े बड़े सवाल भी कर सकते हैं क्या। जैसे कि ये सवाल है, क्या ये भी हम कर सकते हैं? थोड़ा सा अब यहाँ पे जो है मॉड के अंदर मॉड लिख दिए, लेकिन मैंने जब आपको बोला था कि एफ एक्स के ऊपर मॉड लगा हुआ है और इक्वल टू कॉन्स्टेंट है, तो मैंने क्या ऐसी कोई रिस्ट्रिक्शन डाली थी कि अंदर मॉड नहीं हो सकता? मैंने तो ऐसा कुछ नहीं बोला था। तो इसका मतलब हम अभी भी अपने जनरल आइडिया के साथ में आगे प्रोसीड कर सकते हैं। हमारा आइडिया क्या है वो यहाँ पे फिर से आपको लिख के बता देता हूं। अगर एफ एक्स का मॉड is equal to a है तो आप यहां पर दो तरीके से इसका सॉल्यूशन आगे प्रोसीड करते हो, या तो एफ एक्स डायरेक्टली ए के बराबर हो जाए या फिर एफ एक्स जो है वो माइनस ए के बराबर हो जाए, है ना। जैसे कि हमने इसके पहले किया था। इसके पहले हमने क्या किया था, या तो आपका जो एफ एक्स है वो तीन के बराबर हो जाए या फिर एफ एक्स आपका माइनस तीन के बराबर हो जाए, ठीक है। वही सेम काम मैं यहां पर भी करूंगा। मेरा एफ एक्स इस बार क्या है, दिखने में अच्छा नहीं है, बस इतना सा, लेकिन दिखने में अच्छा नहीं है तो इसका क्या मतलब है, हम सॉल्व नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगे, ठीक है। तो ये मेरा एफ एक्स है। तो मेरा पहला केस क्या बनेगा इस केस में, first case that I will create is कि x प्लस वन का मॉड माइनस फोर कैसा हो जाए, डायरेक्टली पांच के बराबर हो जाए, या फिर x प्लस वन का मॉड माइनस फोर माइनस पांच के बराबर हो जाए। बात क्लियर हो रही? यही तो आपको करने के लिए सिखाया है अभी मैंने, और कुछ तो सिखाया नहीं अभी तक, ठीक है। तो हम इक्वेशन में अब ये काम करते हैं। ये वाली इक्वेशन जो है राइट हैंड साइड में जाके क्या क्रिएट कर रही है, ये एक नया मॉडुलस इक्वेशन अपने आप में क्रिएट कर रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है, हम एक बार फिर से इसको ब्रेक कर लेंगे ना, क्योंकि अब आपको देखो ये वाला एक्सप्रेशन देख के एग्जैक्टली वही वाली फील आ रही है फिर से, तो आपको एक बार फिर से इसको ब्रेक करना पड़ेगा। तो मॉड के अंदर जब भी मॉड आएगा तो आपको यहाँ पे मल्टीपल लेवल्स पे चीजों को सॉल्व करना पड़ेगा। पहले हमने लेवल वन यहाँ पे सॉल्व कर लिया है मॉड का, तो एक मॉड हमने हटा दिया उसमें से। अब हम लेवल टू सॉल्व कर रहे हैं, लेवल टू सॉल्व करना है। तो लेवल टू के अंदर हम क्या बोलेंगे कि आपका x प्लस वन जो है वो या तो नाइन हो जाए या फिर x प्लस वन जो है वो आपका माइनस नाइन हो जाए। मतलब आप x की वैल्यू एट इस्तेमाल कर सकते हो या फिर आप x की वैल्यू माइनस टेन इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है, यहां तक ठीक है। लेकिन अब राइट हैंड साइड की क्या कहानी बन रही है, राइट हैंड साइड में अगर आप देखते हो तो आपको यहां पर नेक्स्ट स्टेप क्या लिखना पड़ेगा, आपको यहां पर लिखना पड़ेगा कि x प्लस वन का मॉड जो है वो कितना हो जाए, उस साइड जाके माइनस वन के बराबर हो जाए। क्या ये पॉसिबल है? क्या मैं इसको आगे फर्दर सॉल्व करूं कि x plus one is equal to minus one and x plus one is equal to plus one, क्या मैंने इसको फर्दर सॉल्व करना चाहिए?
अगर आप इसको फर्दर सॉल्व कर रहे हो तो आपने यहां पर एक छोटी सी बात मिस आउट कर दी है। आपने यहां पर बात जो मिस आउट कर दी है वो क्या है कि आपका जो यहां पर ए बोला जाता है ना यार, वो पॉजिटिव होना चाहिए। आपका ए यहां पे पॉजिटिव फॉर श्योर होना चाहिए, तभी आप जो है इस प्रोसेस में आगे प्रोसीड कर सकते हो। क्योंकि अगर ये नेगेटिव हो गया तो फिर तो आपकी ये इक्वेशन कभी ट्रू हो ही नहीं सकती। मॉड जो आपका होता है, आपके पास जो मॉड होता है वो तो हमें पता है ना कि हमेशा आंसर पॉजिटिव जनरेट करेगा। तो इस तरफ आपने लिखा हुआ है फॉर श्योर एक पॉजिटिव एक्सप्रेशन क्योंकि मॉड लगा हुआ है, और यहां पर फॉर श्योर आपने लिखा हुआ है नेगेटिव एक्सप्रेशन। ये तो कभी भी इक्वल हो ही नहीं सकते ना, तो मैं इसको सॉल्व क्यों करूंगा आगे? I will not solve this further, I will ignore this case. क्या करेंगे हम, इसको इग्नोर कर देंगे, हम बोलेंगे यहां से फर्दर कोई आंसर नहीं निकल सकता। तो हमारे पास में दो ही आंसर आएंगे। क्लियर है सारे बच्चों को? एट एंड माइनस टेन, बहुत बढ़िया, एट और माइनस टेन दो ही यहां पर हमारे आंसर्स बन सकते हैं। ठीक है, फंडा पकड़ में आ गया? यस, ऑल राइट। सो अभी हमने पिछले सवाल में जो देखा उससे बेटर हमने क्या देखा, अपना अगला सवाल देखा। ठीक है, यहां पर हमें समझ में आया कि यार ए की वैल्यू जो है उसको भी वेटेज देना होता है। ए की वैल्यू यहां पर जो है नेगेटिव अगर आ जाएगी तो सॉल्व मत कर देना उसको, ए की वैल्यू पॉजिटिव रहेगी तभी हम वो मेथड इस्तेमाल करके सॉल्व करेंगे जो अभी हमने यहाँ पे थ्योरी में पढ़ा है। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन सॉल्व करो। ठीक है, हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ सीखोगे आपने। ठीक है, सो ये वाले क्वेश्चन में देखो, गलती करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन करो, है ना, करने से आपको ज्यादा बेहतर अंडरस्टैंडिंग मिलती है। जब भी हम ठोकर खाते हैं ना तो याद रखते हैं कि यार नहीं, इस रास्ते पे वहां पे पत्थर है, है ना, तो हम अगली बार सही तरीके से चलते हैं। ऑलराइट, कोई दिक्कत नहीं, आप अगर गलत भी करोगे तो भी मुझे कोई दिक्कत नहीं है, आप लेकिन इसको सॉल्व करो और बताओ कि इसका आंसर क्या निकल कर आना चाहिए। X माइनस थ्री का मॉड, x माइनस थ्री का mod is equal to two x plus one. क्या कर सकते हैं यहाँ पे, है ना? तो यहां पर आपने क्या सोचा कि एक बार मैं ऐसा करता हूं कि x minus three is equal to two x plus one कर देता हूं, और एक बार मैं यहां पर x minus three is equal to minus of two x plus one कर देता हूं। ठीक है, ये सोचा आपने, क्योंकि हमने यही तो सीखा है। हमने बोला कि आप जो अंदर वाला एफ एक्स है उसको एक बार ए के बराबर कर देना और एक बार माइनस ए के बराबर कर देना, एक बार आप ए के बराबर कर देना और एक बार आप माइनस ए के बराबर कर देना। लेकिन ये जिसने भी सोचा उसने गलत सोचा ना, क्योंकि यहां पर आपका जो राइट हैंड साइड में लिखा हुआ एक्सप्रेशन है वो कांस्टेंट तो है ही नहीं। आपने राइट हैंड साइड में जो एक्सप्रेशन लिखा हुआ है वो कांस्टेंट नहीं है। So it is not that straightforward. If you want to solve such questions, हमें यहां पर क्या करना पड़ेगा। ठीक है, देखो यहां पर आपको सॉल्व करके क्या आंसर आया होगा वो मैं एक बार आपको बता देता हूं। यहां पर आपके पास में आता है minus x is equal to four, तो x is equal to minus four एक पॉसिबिलिटी बनती है। ठीक है, अगर आप यहाँ पे बिना सोचे समझे आग बंद करके सॉल्व करोगे तो माइनस फोर आपने एक आंसर निकाला होगा। और यहाँ पे अगर आप देखते हो तो x minus three is equal to minus two x minus one create किया होगा, तो यहाँ पे three x is equal to आपने टू बनाया तो x equal to two by three आया होगा। नाउ इंटरेस्टिंग थिंग इज कि यहां पर जो मैं आपको करेक्ट मेथड बताने वाला हूं उसमें इनमें से ही एक करेक्ट आंसर आने वाला है।
उनमें इनमें से ही एक करेक्ट आंसर आने वाला है, क्योंकि मॉड के एक्सप्रेशन को ओपन करने का यहां पे ज्यादा कोई तरीका होता नहीं है। या तो हम अंदर वाली क्वांटिटी को देखकर प्लस साइन के साथ में ओपन कर सकते हैं या फिर माइनस साइन के साथ में ओपन कर सकते हैं। लेकिन कभी भी अगर आपके पास में अगर यहां पे कांस्टेंट नहीं है, देन मेक श्योर कि आप यहां पे केसेस बना के अपना आंसर निकालो। मेक श्योर कि आप केसेस बना के अपना आंसर निकालो। Minus four, yes I can see a lot of students answering minus four and two by three in the chat, and only two by three वाले भी बच्चे यहां पर है, बहुत बढ़िया, मतलब उन्होंने यहां पे मॉड को समझ लिया है अच्छे तरीके से, ठीक है। देखो ये सवाल में आपका जो थ्योरी डिस्कस हुआ है वो अप्लाई नहीं होगा, पहले तो ये समझो ना आप, क्योंकि थ्योरी जो मैंने डिस्कस किया उसके अंदर तो कांस्टेंट वाली थ्योरी डिस्कस करी, ये तो अभी मैंने डिस्कस किया नहीं था, आपने कांस्टेंट वाला फंडा इसके ऊपर लगा दिया, ठीक है। तो यहां पर अब क्या करेंगे, यहां पर हम वो करेंगे जो हमने लास्ट क्लास में सीखा है। हम मॉडुलस को ओपन करेंगे। याद है लास्ट क्लास में हमने ओपनिंग ऑफ मॉडुलस सीखा था, ठीक है। तो अगर मैं मॉडुलस को ओपन करना चाह रहा हूं तो यहां पर क्रिटिकल पॉइंट तो केवल एक ही आया ना, थ्री I है, only one critical point which is three. So three के राइट में मॉड अलग तरीके से ओपन होगा, थ्री के लेफ्ट में मॉड अलग तरीके से ओपन होगा। बात समझ में आ रही है? ये वो वाला क्वेश्चन है, ये वो वाला क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहां पर अगर मैं थ्री के राइट में ओपन करूंगा तो क्या हो जाएगा, थ्री के राइट में I will open it with a plus sign, mod plus sign के साथ में ओपन होगा, तो हो जाएगा x minus three is equal to two x plus one. तो यहां से आप जो कैलकुलेशन कर रहे हो ये बिल्कुल वैसी कैलकुलेशन है जैसे आपने पहले करी थी, और यहां से आपका आंसर आया माइनस फोर। लेकिन अब आपको पता है ना कि आप कौन सा केस सॉल्व कर रहे हो, इसके पहले आपने ऐसे ही बस सॉल्व कर दिया था, आंसर ये आया था आपके पास में, है ना, x equal to minus four आपके पास में आंसर आया था। लेकिन अब क्योंकि मुझे पता है कि मैं वो केस सॉल्व कर रहा हूं जिसके अंदर मैं x को थ्री से बड़ा मान रहा हूं, जब मैं थ्री से बड़ा मानूंगा तब तो ये इक्वेशन बनेगी ना, और मेरे पास में आंसर क्या आया, माइनस फोर आया, which does not satisfy this condition, three से बड़ी वाली कंडीशन। इसका मतलब मैं इसको करूंगा इग्नोर, इसको करेंगे हम निग्लेक्ट। क्यों? क्योंकि यहां पर ये ग्रेटर देन और इक्वल टू थ्री से मैच नहीं करता है। That is how you will get only one answer. वो कहां से मिलेगा, इस केस से मिलेगा। अगर मैं यहां पे लेफ्ट हैंड साइड वाला केस सॉल्व करूंगा तो क्या होगा, मैं यहां पे बोलूंगा थ्री के क्रिटिकल पॉइंट के लेफ्ट में, इस मॉड के क्रिटिकल पॉइंट के लेफ्ट में मॉड कैसे ओपन होता है, माइनस साइन के साथ में ओपन होता है, ठीक है। तो if you further solve it, minus x plus three is equal to कितना हो जाएगा, two x plus one, and that will give us how much, that will give us two is equal to three x, मतलब x equal to two by three. Answer तो वही आए हैं दोनों, यही तो मैं आपको बता रहा था। पिछली बार जब हमने सॉल्व किया था तो हमने बस ये बोला था कि राइट हैंड साइड में एक बार प्लस लगाओ, राइट हैंड साइड में माइनस लगाओ। इस बार मैंने जो मेथड से सॉल्व किया तो मैंने लेफ्ट हैंड साइड में प्लस लगाया और लेफ्ट हैंड साइड में माइनस लगाया, तो इससे मेरा सॉल्यूशन थोड़ी चेंज हो जाएगा। लेकिन यहां पर मुझे पता है कि मेरे केस कौन कौन से हैं, इसलिए मैं इसको एक्सेप्ट करूंगा और उसको निग्लेक्ट करूंगा, ठीक है। मैं इसको एक्सेप्ट करूंगा ठीक है, और उसको निग्लेक्ट करूंगा। Only two by three is the correct answer. याद रहेगा सारे बच्चों को। तो तीनों क्वेश्चंस में डिफरेंस समझ में आया? आपके जो पहले दो सवाल थे, पहले दो सवाल में आपको यहाँ पे मॉड के आगे कांस्टेंट वैल्यू दी हुई थी, तो हमारी ये वाली अप्रोच डायरेक्टली एप्लीकेबल थी, ठीक है। अगर मॉड के आगे कांस्टेंट नहीं है then we will try to make cases, मतलब हम बेसिकली यहाँ पर मॉड को अलग-अलग तरीके से ओपन करके अपना आंसर यहाँ पे फाइनली ढूंढेंगे। बात क्लियर हो गई सारे बच्चों को? Is that right? Two by three only is the correct answer. Next up is this question, again a very interesting question. लेकिन आपने अगर पिछला जो क्वेश्चन का आइडिया है वो अगर पकड़ लिया है ना तो आपके सही आंसर आएंगे, ठीक है। तो सॉल्व करो इसको जल्दी से और आंसर बताओ क्या आना चाहिए। X square plus seven times of mod x plus ten is equal to zero. X square plus seven times of mod x plus ten is equal to zero का आंसर क्या निकल कर आना चाहिए? सो, जो बच्चे यहाँ पे कर रहे हैं पॉज कर सकते हैं, है ना। I am starting off with the solution. जो बच्चे यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं उनको पॉज करना का यहाँ पे जो है जरूरत पड़ेगी। और अगर आप बहुत ही तेज हो तो आप लाइव चैट में अभी भी आंसर बता सकते हो, कोई जल्दी वो नहीं है, मतलब मुझे दिक्कत नहीं है, ठीक है। You can try it out and answer in the live chat. Yes, mod of x का स्क्वायर is equal to x का स्क्वायर, बहुत बढ़िया। यहां पर मैं आपके साथ में दो मेथड डिस्कस करूंगा, जिसमें से एक मेथड का सॉल्यूशन बच्चा बता रहा है। हम्म, वेरी नाइस। ऑलरेडी ये कौन था बच्चा? दीपांशु। दीपांशु यहां पर हमें मेथड बता रहा है। दीपांशु आपकी मेथड में डिस्कस करूंगा, लेकिन पहले मैं यहां पर जो अभी इसके पहले जो क्वेश्चन लिया था ना उस तरह से सॉल्व करके पहले बाकी बच्चों को बताता हूं, फिर आप वाली मेथड भी डिस्कस कर लेंगे। That is an extra knowledge that we want to have. Alright, so यहां पर पहले वाली मेरी वाली मेथड देख लें सारे बच्चे। अ, तो हमारे पास में मेथड वन क्या है कि हम मॉड को ओपन करेंगे, लेकिन ऐसे ही बिना सोचे समझे ओपन मत कर देना। अगर आप मॉड को ओपन कर रहे हो तो ये ध्यान रखना कि मॉड कब किस तरीके से ओपन हो रहा है। तो यहां पर मॉड इसके ऊपर लगा है तो आपका क्रिटिकल पॉइंट है जीरो। क्रिटिकल पॉइंट अगर आपका जीरो है तो आप यहां पे दो केसेस बनाओगे कि जीरो के राइट में क्या होगा और जीरो के लेफ्ट में क्या होगा, ठीक है। तो जीरो के राइट में आपका मॉड जो है वो प्लस साइन के साथ में ओपन होगा, तो ये हो जाएगा x square plus seven x plus ten is equal to zero. और अगर आप इसको फैक्टराइज करते हो तो हो जाएगा x plus two into x plus five is equal to zero. यहां से आंसर आपका निकल कर आएगा minus two and minus five. Problem क्या है कि आप तो जीरो से बड़े आंसर ढूंढने की कोशिश कर रहे थे, आप जिस तरीके से इक्वेशन सॉल्व कर रहे हो ऐसा लग रहा है आपने यहां पे मॉड एक्स को क्या लिखा, एक्स, मतलब आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि जीरो से बड़े आंसर निकल कर आएंगे, लेकिन जीरो से बड़े आंसर निकल कर आए नहीं हैं, इसलिए मुझे इसको करना पड़ेगा निग्लेक्ट। और वैसे ही इस साइड आ जाओ, अगर आप यहां पे जीरो से कम मानते हो अपने एक्स को तो आपके पास में इक्वेशन बनेगी x square minus seven x plus ten is equal to zero. इसको फैक्टराइज करोगे तो आपके पास में x minus two into x minus five is equal to zero आता है, और यहां से बनेगा आपके पास में टू कॉमा फाइव। आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आपका नेगेटिव आंसर आएगा, तभी तो आपने मॉड एक्स को माइनस एक्स से रिप्लेस किया है, लेकिन आपके उसमें जो आंसर्स आए हैं वो आगे पॉजिटिव, तो आपको इसको भी निग्लेक्ट करना पड़ेगा। And that is the reason कि आपने दोनों जगह अगर निग्लेक्ट कर दिया है तो आपका फाइनल आंसर क्या है इसका, नो सॉल्यूशन। ठीक है, यहां पर आपका फाइनल आंसर क्या है, देयरफॉर नो सॉल्यूशन। सभी जगह हमने निग्लेक्ट ही मार दिया। ठीक है, no solution is the correct answer. यहां पर हमारे पास में चार आंसर बताने वाले बच्चे भी अगर कुछ हैं तो आई होप उनको यहाँ पे कुछ नया सीखने के लिए मिला होगा। Now let us come to the second method जो यहाँ पर बच्चा बोल रहा था। अगर आपको यहाँ पर इस क्वेश्चन को और ज्यादा आसानी से सॉल्व करना है then there is one more method that we should learn for sure, which is our method 2। ठीक है, हमारे पास में यहाँ पर जो इक्वेशन लिखी है that is x square plus seven times of mod x and plus ten is equal to zero. What we know is कि अगर मैं x का स्क्वायर करूं चाहे मैं मॉड x का स्क्वायर करूं, सेम बात होती है। सोचो ना आप यहां पे अगर मैं आपको बोल रहा हूं कि आप 2 का स्क्वायर करो या फिर आप मॉड ऑफ 2 का स्क्वायर करो, आंसर तो दोनों ही केसेस में 4 निकलेगा। समझ रहे हो? 2 का स्क्वायर करो चाहे आप मॉड ऑफ 2 का स्क्वायर करो, आंसर दोनों केस में 4 निकलेगा। अगर आप इंस्टेड माइनस टू का स्क्वायर करो या फिर आप मॉड ऑफ माइनस टू का स्क्वायर करो, अभी भी टेंशन नहीं है, क्योंकि यहां पर आपको लग रहा है कि यार ये मॉड जो है ना ये तो 2 कर देगा इसको, तो क्या हो गया, स्क्वायर भी तो यहां पे साइन हटा देता है ना, स्क्वायर भी यहां पे लगभग वही काम करता है। स्क्वायर क्या करता है, अगर माइनस होता है तो उसको भी खा जाता है, और प्लस होता है तो उसको कोई दिक्कत नहीं, प्लस होता है तब भी प्लस आंसर देता है, माइनस होता है तब भी माइनस आंसर देता है। ठीक है, so what we conclude from here is कि आप एक्स स्क्वायर के प्लेस में मॉड एक्स का स्क्वायर रिप्लेस कर सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं। और अगर मैं ये करूं, अगर मैं एक्स स्क्वायर के प्लेस में मॉड एक्स का स्क्वायर रिप्लेस करूं तो क्या होगा, मेरे पास में एक बहुत ही सिंपल सी इक्वेशन आएगी, मॉड एक्स का square plus seven times of mod x plus ten is equal to zero. तो यहाँ पे फैक्टराइज करते समय बस आपका वेरिएबल अब एक्स नहीं है, मॉड एक्स है, तो फैक्टराइजेशन तो तब भी मेरा जो है क्वाड्रेटिक का उसी तरीके से होगा। तो ये हो जाएगा इस तरह से mod x plus two into mod x plus five. ये फैक्टराइज करते आ गया स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से सारे बच्चों को। अगर आपको यहाँ पे अभी कन्वीनियंट नहीं लग रहा, आप यहाँ पे मॉड एक्स को थोड़ी देर के लिए टी बोल दो, तो आपको यहाँ पे मिलेगा t square plus seven t plus five. T square plus seven t plus five का यहाँ पे फैक्टराइजेशन क्या होगा, t plus two into t plus five. ठीक है, तो अब मैं अगर यहाँ पे कंपेयर करूंगा तो मेरे पास में क्या बेसिकली यहाँ पे आंसर बन रहा है, मेरे पास में यहां से आंसर बन रहा है कि मॉड एक्स का वैल्यू जो है वो या तो माइनस टू हो जाए या फिर मॉड एक्स का वैल्यू आपका माइनस फाइव हो जाए। अगर इसको जीरो करते तो माइनस टू, इसको जीरो करते तो माइनस फाइव, और मॉड की वैल्यू नेगेटिव कब होती है, मॉड की वैल्यू तो नेगेटिव होती ही नहीं है, तो आप यहां पे इसको भी निग्लेक्ट करोगे और आप इसको भी निग्लेक्ट करोगे, ये आपका सही आंसर नहीं निकाल के देगा। तो ये भी आपका एक तरीका हो सकता है अपने क्वेश्चन को सॉल्व करने का। दिस इज समथिंग इंपॉर्टेंट, है ना, इस बात को ध्यान रखें सारे बच्चे। एक्स स्क्वायर करो चाहे मॉड एक्स का स्क्वायर करो, आपका इसमें आंसर सेम निकल कर आता है। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो अब अगला सवाल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दिस। कितने बच्चे इसका आंसर बताएंगे, जल्दी से करो। 2 टाइम्स ऑफ मॉड ऑफ, ये थोड़ा अब ज्यादा बड़ा हो गया ना, जल्दी से कर पाएंगे क्या सारे बच्चे? I am not sure. Uh, 2 times of mod of x minus 2 minus 3 times of mod of x plus 4 is equal to 1. इसका आंसर क्या बनना चाहिए?
अब यहां पर आप देख सकते हो कि हमने यहां पे इनिशियली जो थ्योरी डिस्कस करी थी वो तो अब यूजलेस हो गई हमारे लिए, क्योंकि हमने जो थ्योरी डिस्कस करी थी वो तो इस टाइप के एक्सप्रेशन के लिए थी, mod of f x is equal to a. अब यहां पर तो दो मॉड आ गए, इसकी थ्योरी अभी हमने डिस्कस थोड़ी नहीं की है। क्यों नहीं करी है? क्योंकि हमने लास्ट क्लास में ऑलरेडी बहुत मेजर लेवल पे मॉडुलस ओपन करना सीख लिया है ना यार। मैंने बार बार आपको लेक्चर वन में जो मॉडुलस का लेक्चर नंबर वन था उसके अंदर मैंने क्या बताया आपको पिछले लेक्चर में कि आप अलग अलग टाइप के केसेस में मॉड ओपन कैसे करोगे। क्यों बताया? क्योंकि मुझे पता था कि अगले लेक्चर में ये काम आएगा। ठीक है, मैंने आपको ग्राफ भी ड्रॉ करना सिखाया है, मैंने आपको ग्राफ भी ड्रॉ करना लास्ट लेक्चर में सिखाया है, उसका भी इस्तेमाल आज के लेक्चर में हम करने वाले हैं, बहुत बढ़िया लेवल पे करने वाले हैं। तो अगर आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, हमें यहां पे मॉड फ्री एक्सप्रेशंस क्रिएट करने पड़ेंगे, यस और नो। क्योंकि अगर ये सिंपल इक्वेशन होती तो मैं लीनियर इक्वेशन मान के इसको आसानी से सॉल्व कर लेता, लेकिन ये मॉडुलस इक्वेशन है, मॉडुलस इक्वेशन हमें सॉल्व करते नहीं आती है। ठीक है, तो क्या करेंगे, मॉड ओपन करेंगे ना अलग अलग केसेस में, और क्या कर सकते हैं। ठीक है, कोई आंसर्स हैं हमारे पास? ओके, माइनस फिफ्टीन आलोक का एक आंसर आया है, बहुत बढ़िया। Minus fifteen I guess is the correct answer for this. And apart from that Alok, I guess we will get one more answer. ठीक है, we will get I guess one more answer, उसको भी आप यहाँ पे सॉल्व करने की कोशिश करें। तो हमारे पास में यहाँ पर क्या है, हमारे पास में यहाँ पे दो अलग अलग मॉडल्स है, तो हमारे पास में दो अलग अलग क्रिटिकल पॉइंट्स होंगे। दो अलग अलग मॉडल्स हैं तो दो अलग अलग क्रिटिकल पॉइंट्स हैं। एक क्रिटिकल पॉइंट है हमारे पास में माइनस फोर और एक क्रिटिकल पॉइंट है हमारे पास में प्लस टू। तो हम यहाँ पे तीन अलग अलग रीजन्स बेसिकली इमेजिन कर पा रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर बुक्स में आपको इस तरह से बना हुआ नहीं मिलेगा, है ना, लेकिन ऐसा लिखने से फायदा होता है। मैं यहाँ पे केस वन बोलूं, है ना, ऐसा अच्छा नहीं लगता फिर वो। केस वन देखो बच्चों, केस वन जहां पे x जो है वो ग्रेटर देन और इक्वल टू टू है। ठीक है, अब यहां पे सॉल्व करो, इसे तो विजुलाइज कर लेते ना कि इधर वाले नंबर्स, इधर वाले नंबर्स और इधर वाले नंबर्स। ठीक है, तो बस लिखने का तरीका अलग है, लेकिन यहां से थोड़ा कन्वीनियंस ज्यादा फील होता है अपने आंसर्स को जो आ रहे हैं उनको विजुलाइज करते समय। ठीक है, so let us do it. अगर मैं यहां पर टू के राइट में हूं तो मैं दोनों ही क्रिटिकल पॉइंट के राइट में हूं, तो क्रिटिकल पॉइंट के राइट में आपका मॉड कैसे ओपन होगा, गिवन दैट ये स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन है, ऑब्वियसली ये स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन है, एक्स यहाँ पे पॉजिटिव साइन के साथ में है, तो मैं यहाँ पे अगर पॉजिटिव साइन के साथ में ओपन करूं तो मेरे पास में क्या आएगा, two times of x minus two minus three times of x plus four is equal to one. मैंने अगर यहाँ पे प्लस साइन के साथ में दोनों को ओपन किया तो बेसिकली क्या है, मॉड बेसिकली ब्रैकेट जैसा ही बिहेव कर रहा है, तो हमने ब्रैकेट लगा दिया वहां पे। तो यहां पर क्या बनेगा हमारे पास, two x minus four minus three x minus twelve is equal to one, and what will that give us, यहां से आएगा माइनस एक्स, ठीक है, और ये हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा आपका माइनस सोलह, उस तरफ जाके हो जाएगा सत्रह। तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू निकल कर आता है माइनस सत्रह। क्या करें इसका, माइनस सत्रह का क्या करें, ये जो हम सॉल्व कर रहे हैं, देखो दिख रहा है ना हमें कि दो से बड़े के लिए सॉल्व कर रहा था मैं, क्या मेरे पास में जो आंसर आया वो दो से बड़ा है? नहीं है, तो इसको करेंगे निग्लेक्ट, ठीक है, इसको करेंगे निग्लेक्ट, ठीक है। बढ़ते हैं अगले केस की तरफ। अगला केस जो है आपका वो है माइनस फोर और टू के बीच में। अब क्योंकि मैं टू के लेफ्ट में आ चुका हूं तो फिर ये होगा नेगेटिव के साथ में ओपन। अभी भी मैं माइनस फोर के राइट में हूं तो ये होगा पॉजिटिव के साथ में ओपन, ठीक है। नेगेटिव के साथ में ओपन होगा तो क्या बनेगा ये minus two times of x minus two, extra minus sign लगा दिया मैंने क्योंकि नेगेटिव के साथ में ओपन किया। अब इसको पॉजिटिव के साथ में ओपन करूंगा मतलब जो है वही लिख दो सीधे सीधे ब्रैकेट लगा के। सो ये three times of minus three times of x plus four is equal to one बनेगा। यहां पे अगर मैं ओपन करता हूं तो मेरे पास में आता है minus two x plus four and minus three x minus twelve is equal to one. क्या हो जाएगा ये minus five x, minus five x और ये क्या है चक्कर, ये हो जाएगा आपका उस तरफ जाके नाइन के बराबर। देखना सर ये माइनस एट है, माइनस एट उस तरफ जाके प्लस एट और वन के साथ में मिलकर नाइन हो रहा है, तो एक्स की वैल्यू आ रही है हमारे पास में माइनस नाइन बाई फाइव के बराबर। One of the possibilities is कि आप यहां पे एक्स की value minus nine by five ले सकते हो। And what will happen if I discuss the last case with you all? तो लास्ट केस जो है मेरा, उस केस में मैं बोलूंगा कि दोनों ही क्रिटिकल पॉइंट के लेफ्ट का डिस्कशन कर रहे हैं हम, इसलिए सब कुछ स्टार्टिंग से पढ़ा हुआ होना चाहिए, ठीक है। कोई सा भी लेक्चर बीच में स्किप नहीं करना है, ऑलराइट। चलो तो यहां पर अगर मैं दोनों को माइनस के साथ में ओपन करूंगा तो सोच सकते हो क्या होगा। यहाँ पे माइनस टू मल्टीप्लाई करेंगे इसके अंदर, माइनस टू मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा माइनस टू, चलो लिख ही देते हैं क्या ये उसके अंदर है ना, और इसको माइनस के साथ में ओपन करोगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, so plus three times of x plus four हो जाएगा और इज इक्वल टू वन हो जाएगा, ठीक है। तो minus two x and three x कितना हो जाएगा एक्स, फिर हमारे पास में आ रहा है यहाँ पे प्लस फोर और प्लस ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा हमारे पास में सोलह और ये हो जाएगा वन के बराबर। तो एक्स की वैल्यू यहां से आती है माइनस फिफ्टीन। क्या ये एक्सेप्टेबल है? यस, क्योंकि मैं माइनस फोर से छोटे ही आंसर्स एक्सपेक्ट कर रहा था और ये माइनस फोर से छोटा ही है तो मैं इसको ले लूंगा। क्या minus nine by five acceptable है? हाँ, माइनस नाइन बाई फाइव मतलब लगभग माइनस लगभग माइनस टू है, ठीक है। माइनस टेन बाई फाइव होता तो ये माइनस टू, तो माइनस टू वाला रेंज यहाँ पे लाया करता है, तो इसको भी हम एक्सेप्ट करेंगे। हमारे पास में यहाँ पे फाइनली कितने आंसर्स आएंगे? दो आंसर्स फाइनली हमारे पास में आएंगे, ठीक है। देयरफॉर हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा जिसके अंदर हम माइनस फिफ्टीन भी रिपोर्ट करेंगे और माइनस नाइन बाय फाइव भी रिपोर्ट करेंगे, ठीक है। फंडा समझ में आया सारे बच्चों को? जो हमने यहाँ पे लास्ट क्लास में मॉडुलस को ओपन करना सीखा है, है ना, वही यहां पर हम इस्तेमाल कर रहे हैं अपने डिस्कशन को कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। चलो और एक सवाल करते हैं, next question, let us try this one. यहां क्या होगा? यहां तो मॉड के अंदर x square minus x minus six लिखा हुआ है, मॉड के अंदर x square minus x minus six लिखा हुआ है, तो अब इसका क्या करें, है ना। क्या हमें ये ओपन करते आता है? क्या लास्ट क्लास में हमने ये भी डिस्कस कर लिया था?
अगर क्वाड्रेटिक अंदर है तो ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, यहाँ पे हम इसको भी ओपन डेफिनेटली कर सकते हैं, लेकिन आपको ओपन करने वाला ही यहाँ पे जो है डिस्कशन करना पड़ेगा। You can not think of any direct approach जहां पर आप बेसिकली बोलोगे कि x square minus x minus six जो है वो, अ, प्लस एक्स प्लस टू के बराबर हो जाए या फिर माइनस एक्स प्लस टू के बराबर हो जाए, ठीक है। एक्चुअली सॉल्व तो वही इक्वेशंस होने वाली है, यहाँ पर सोच पा रहे हो, यहाँ पर जो सॉल्व होगा ना अल्टीमेटली वो क्या होगा, एक बार x square minus x minus six को आप एक्स प्लस टू के साथ में सॉल्व करोगे जब आपने प्लस के साथ में सॉल्व कर दिया, और एक बार आप x square minus x minus six को माइनस ऑफ एक्स प्लस टू के साथ में सॉल्व करोगे। सॉल्व तो यही होने वाली है, लेकिन हमें पता होना चाहिए कि कब कौन से केस में कौन सी सॉल्व होगी, क्योंकि अगर बाय चांस हमें निग्लेक्ट करने की जरूरत पड़ती है तो हमें कैसे पता चलता है कि हमारे पास केस तो डिफाइंड होना पहले। हमारे पास अगर केस डिफाइंड होगा कि मैं दो से बड़े आंसर ढूंढने की कोशिश कर रहा हूं, तब तो मैं इसको निग्लेक्ट कर पाऊंगा, या फिर तभी तो मैं किसी दूसरे आंसर को एक्सेप्ट कर पाऊंगा। केसेस इसलिए यहां पर जो है डिफाइन करना पहले इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अल्टीमेटली सॉल्व तो यही होने वाली है इक्वेशंस, ओके। आपकी अगर किस्मत अच्छी है और आपने अगर यहाँ पे बिना सोचे समझे ऐसे सॉल्व कर दिया और कोई भी आंसर अगर बाय चांस निग्लेक्ट नहीं हुआ तो फिर तो हम दोनों की आंसर्स मैच कर जाएंगे। लेकिन अगर कुछ निग्लेक्ट होता है ना तो फिर आप ज्यादा आंसर बताओगे, मैं कम आंसर बताऊंगा, तो वहां पे आपका आंसर गलत हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर मुझे बताओ कि इसके अंदर फैक्टराइजेशन कैसा हो रहा है। ये बेसिकली जो है आपका x square minus x minus six, this is nothing but, uh, x minus three into x plus two. ये सुनो, तो इसका मतलब हमारे पास में यहाँ पे दो क्रिटिकल पॉइंट्स है, एक ही मॉडुलस के दो क्रिटिकल पॉइंट्स है, माइनस टू भी क्रिटिकल पॉइंट है और थ्री भी हमारा क्रिटिकल पॉइंट है, ठीक है, कोई टेंशन नहीं। तो यहां पर हम दोनों ही क्रिटिकल पॉइंट्स मार्क कर लेंगे। अभी हमारे पास में माइनस टू भी एक क्रिटिकल पॉइंट है और थ्री भी हमारे पास में क्रिटिकल पॉइंट है, ठीक है, ओके। अगर मैं दोनों ही क्रिटिकल पॉइंट्स के राइट में हूं तो क्या होगा? अगर मैं दोनों ही क्रिटिकल पॉइंट्स के राइट में हूं तो मॉडुलस मेरा प्लस के साथ में ओपन होगा। अगर मैं दोनों ही क्रिटिकल पॉइंट्स के लेफ्ट में हूं, मतलब इस रीजन में हूं, तो भी क्या होगा? क्योंकि मेरे पास में दोनों चीजें मल्टीप्लीकेशन में है, तो पहला वाला वैल्यू नेगेटिव बनेगा, दूसरा वाला वैल्यू भी नेगेटिव बनेगा, तो इफेक्टिवली नेगेटिव नेगेटिव क्या हो जाएगा? पॉजिटिव हो जाएगा। सो इन क्वाड्रेटिक होता क्या है, यहां पर बेसिकली आप ऐसा सोच सकते हो कि माइनस टू और थ्री क्या है, आपके रूट्स हैं। तो आपको यह पता होना चाहिए कि अगर आप रूट के बाहर जाते हो ना तो आपका जो मॉडुलस है वो प्लस साइन के साथ में ओपन होता है, मतलब इधर भी पॉजिटिव होगा और इधर भी पॉजिटिव होगा। क्यों होता है ऐसा, एक बार फिर से सुनो। आप अगर यहां पे है ना, जैसे कि कोई वैल्यू लेके आप चेक कर सकते हो, जैसे कि आपने यहां पे अगर टेन लिया, ठीक है, टेन अगर डालोगे तो ये वाला ब्रैकेट पॉजिटिव, ये वाला ब्रैकेट भी पॉजिटिव, तो overall number positive, overall number positive, तो मॉड भी कैसे ओपन होगा, पॉजिटिव के साथ में ओपन होगा। तो वो इक्वेशन यहां पे लिख दूंगा तो चलेगा सारे बच्चों को, है ना। अगर पॉजिटिव के साथ में यहाँ पे अपनी इक्वेशन ओपन होने वाली है तो x square minus x minus six directly equal हो जाएगा एक्स प्लस टू के।
अब मैं यहां पे ये वाला केस पहले आपको सॉल्व करके दिखाता हूं। अगर माइनस टू से कम अगर आप कुछ इमेजिन करोगे तो क्या होगा, माइनस टू से कम अगर आप यहां पे कुछ इमेजिन करोगे तो आपके पास में यहां पर क्या बनने वाला है, जैसे कि आप अगर यहां पे माइनस टेन डालोगे तो क्या होगा, ठीक है, अगर आप यहां पर माइनस टेन डालते हो तो आपके पास में क्या निकल कर आएगा, आपके पास में यहां पर ये माइनस थर्टीन हो जाएगा, माइनस एट हो जाएगा। तो नेगेटिव नेगेटिव ऑलरेडी ये एक्सप्रेशन पॉजिटिव है, अगर एक्सप्रेशन पॉजिटिव तो मॉड अभी भी आपका कैसे ओपन हो रहा है, प्लस साइन के साथ में ही ओपन हो रहा है, ठीक है। तो इसलिए यहां पर भी आपकी इक्वेशन एग्जैक्टली वही बनेगी। यहां पर आपके इसमें x square minus x minus six is equal to x plus two ही बनेगा। तो सॉल्व एक्चुअली सेम ही चीज हो रही है, लेकिन यहां पे अब आंसर आपको एक्सेप्ट करना है कि निग्लेक्ट करना है वो अलग-अलग केसेस में आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। Alright, let me just write it better. Alright, तो यहां पर आपके इसमें बना क्या है, x square minus x minus six जो है वो इक्वल हो जाएगा डायरेक्टली एक्स प्लस टू के, क्योंकि आपका मॉड यहां पे प्लस साइन के साथ में ओपन हुआ। लेकिन अगर आप माइनस टू और, अ, थ्री के बीच की बात करोगे, जैसे कि जीरो, माइनस टू और थ्री के बीच की बात करोगे जैसे कि जीरो, तो यहां पर जीरो डाल के ये नेगेटिव होता है, ये पॉजिटिव होता है, तो आपका एक्सप्रेशन नेगेटिव है, तो मॉड को यहां पे अपना काम करना पड़ेगा। तो मॉड क्या करेगा, यहां पे ओपन होते समय माइनस साइन एक्स्ट्रा लगा के ओपन करेगा कि ताकि हमें दिक्कत ना आए, है ना। मॉड हमारा बहुत ख्याल रख रहा है कि भाई इनको वैल्यू हमेशा पॉजिटिव दूं, ऐसा ये कोशिश करता है, ठीक है। तो यहां पर ये एक्सप्रेशन वैसे भी पॉजिटिव बन रहा था तो उसने वही दे दिया जो था, यहां पर भी एक्सप्रेशन पॉजिटिव बन रहा था तो उसने वही दे दिया जो था, लेकिन यहां पर नेगेटिव बन रहा था तो उसने खुद से नेगेटिव लगा के दिया कि यार देखो आपको पॉजिटिव वैल्यू मिलनी चाहिए, ठीक है। जीरो डाल के आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, जीरो डालोगे तो यहाँ पर ये ब्रैकेट तो माइनस सिक्स है, लेकिन माइनस उसने खुद ने दे दिया ना एक्स्ट्रा, तो ये प्लस सिक्स हो गया। तो what we are getting here is modulus का वैल्यू प्लस सिक्स और एक्स इक्वल टू जीरो। ऑलराइट, और इसको इक्वेट करना है आपको यहाँ पे x प्लस टू से। तो जैसे कि मैंने आपको बोला था, आपका जो इक्वेशन सॉल्व होगा वो तो वही वाला होगा, मॉड एक बार प्लस के साथ में सॉल्व करो, मॉड एक बार माइनस के साथ में सॉल्व करो, लेकिन कब कौन सा करना है ये तो पता होना चाहिए ना। दैट इज वाई यहाँ पर ये केसेस क्रिएट करना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे इसको सॉल्व करना स्टार्ट करूं तो मेरे पास में क्या आएगा, मेरे पास में आएगा x square minus two x and minus eight is equal to zero. ये फैक्टराइज हो जाएगा आपका x minus four into x plus two से। तो, अ, यही सेम चीज यहाँ पे कॉपी कर दूं, सेम ही इक्वेशन है नहीं वाली, ये वाली इक्वेशन वाली इक्वेशन सेम है। तो हमारे पास में यहां पर भी फैक्टराइजेशन आएगा कितना, x minus four into x plus two is equal to zero. तो यहां से आप एक तो आंसर देख रहे हो फोर और एक तो आंसर देख रहे हो माइनस टू, यहां से भी आप एक तो आंसर देख रहे हो फोर, एक तो आंसर देख रहे हो माइनस टू। अब फोर वाला आंसर यहां पे एक्सेप्ट हो जाएगा और माइनस टू वाला आंसर यहां पे एक्सेप्ट हो जाएगा। बाउंड्री कंडीशन जो है वो आप या तो इस तरफ ले लिया करो या फिर इस तरफ ले लिया करो, ठीक है। इतना कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं है। बाउंड्री कंडीशन अगर आ रही है तो आप उसको एक्सेप्टेबल मान सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो ये, ये वाला तो यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं कर पाऊंगा क्योंकि इस केस के साथ में ये एग्री नहीं करता है, लेकिन इसको मैं एक्सेप्ट कर सकता हूं बाउंड्री कंडीशन है इसलिए, ठीक है। यहां पर ये तो आपका एक्सेप्टेबल नहीं है, लेकिन ये एक्सेप्ट हो जाएगा क्योंकि फोर इसी रीजन में लाई करता है। अब बीच वाले, अ, एक्सप्रेशन के साथ में क्या हो रहा है उसको देखना जरा ध्यान से। बीच वाले एक्सप्रेशन में आपके इसमें आ रहा है यहाँ पे minus x square plus x plus six is equal to x plus two. तो आपको पहले तो x plus two, uh, sorry, x x cancel होगा and further you will get x square is equal to four. तो यहां से आपके इसमें एक्स की वैल्यू एक तो आती है दो और एक तो आती है माइनस दो।
तो दो तो यहां पर मैं एक्सेप्ट करूंगा ही करूंगा, दो तो एक्सेप्ट करने में कोई दिक्कत ही नहीं है क्योंकि दो तो इस रेंज में लाई कर रहा है। माइनस टू फिर से आपकी बाउंड्री कंडीशन है, है ना। You will always observe this कि अगर बाउंड्री कंडीशन एक्सेप्टेबल आती है तो दोनों साइड से एक्सेप्टेबल आपको इक्वेशन में भी वो दिखाई दे जाता है, ठीक है। ऑलराइट, तो माइनस टू आप यहाँ पे एक्सेप्ट कर रहे हो, कहीं पर भी एक्सेप्ट करो, बेसिकली काउंट तो एक ही बार करना है माइनस टू को। यहां पर यह मत सोचना कि हमने निग्लेक्ट कर दिया तो हम काउंट नहीं कर सकते हैं, इस केस में काउंट नहीं कर सकते हैं, लेकिन इस केस में काउंट कर सकते हैं, तो माइनस टू को हम लेंगे डिस्कशन में, हमारे आंसर में रिपोर्ट करेंगे। तो हमारे पास में अब आंसर्स क्या क्या आते हैं, हमारे पास में टोटल अब तीन आंसर्स बनेंगे I guess, two minus two and four, two minus two and four becomes our final answer का सेट। तीन अलग अलग आंसर्स यहां पर आप रिपोर्ट कर सकते हो। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, two minus two and four, ठीक है। बढ़ सकते हैं आगे। ये वाला सवाल करके मजा आया सारे बच्चों को। देखो आपका यहां पर जो मेन फंडा है ना, वो अगर आपने पकड़ लिया मॉडुलस का कि मॉडुलस ओपन दो ही तरीके से हो सकता है, प्लस के साथ में या फिर माइनस के साथ में, तो एक्स्ट्रा चीज आपको बस इतनी सी ध्यान रखनी है, एक्स्ट्रा चीज बस आपको इतनी सी ध्यान रखनी है कि यार कौन से केस में कैसा ओपन होगा, क्योंकि एक्सेप्ट करना है कि निग्लेक्ट करना है वो उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा केस सॉल्व कर रहे हो, ठीक है। ऑलराइट, तो सारे बच्चे यहाँ पे जो भी मौजूद है लाइक वाइक करते जाएं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर अपने अगले सवाल की तरफ। ऑल राइट, हाँ आज अश्वनी सर की क्लास नहीं हो पाई, ही इज नॉट वेल, है ना, कोई बात नहीं, वो कवर अप हो जाएगी आपकी, डोंट टेक टेंशन, ठीक है। Alright, next let us try to solve something like this, again an interesting one. Solve for the equation mod के अंदर x square minus nine plus mod के अंदर x square minus four is equal to five, क्या आंसर इसका बनना चाहिए? ट्राई करें सारे बच्चे। आप अगर जेन्युइनली ट्राई करना चाह रहे हैं, एंड तक पूरा सॉल्व करना चाह रहे हैं, तो आपको पॉज करने की जरूरत पड़ेगी। पॉज करते जाएं यहाँ पे और सॉल्व करते जाएं, ठीक है। ऑल राइट, तो ये वाला सवाल में सॉल्यूशन डिस्कस करना स्टार्ट कर रहा हूं, अगर आपको सॉल्व करना है तो पॉज कर लेना, ठीक है। अगर ये वाले सवाल में आपको आसानी से सॉल्व करना है ना, तो आपने एक बात ऑब्जर्व करना चाहिए कि यार दोनों जगह एक्स स्क्वायर है, तो मैं थोड़ी देर के लिए एक्स स्क्वायर को टी डालता हूं, बाद में देखेंगे कि एक्स स्क्वायर का क्या करना है, ठीक है। यहां पर आप अपना जो सब्स्टिट्यूशन वाला मेथड इस्तेमाल करके अपने क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। बात समझ में आ रही है? अदरवाइज तो यहां पर आपको देखो कितनी चार अलग अलग आपको यहां पर जो है क्रिटिकल पॉइंट्स नजर आएंगे, and that will make your solution very lengthy, कुछ ज्यादा लेंदी नहीं हो जाएगा। यहां से आप बोलोगे प्लस माइनस थ्री, दो क्रिटिकल पॉइंट है, जैसे कि पिछली बार बोला था हमने, अंदर हमें क्वाड्रेटिक नजर आई थी तो हमने यहां पर दोनों रूट्स देखे थे, दोनों रूट्स हमारे क्या हो गए थे, क्रिटिकल पॉइंट्स हो गए थे, ठीक है। थ्री भी क्रिटिकल पॉइंट था, माइनस टू भी क्रिटिकल पॉइंट था, ठीक है। अच्छा, और यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर प्लस माइनस थ्री आएगा, यहां पे प्लस माइनस टू आएगा, तो हमारे पास में एक नंबर लाइन के ऊपर चार क्रिटिकल पॉइंट्स मार्क किए हुए होंगे, ठीक है। चार क्रिटिकल पॉइंट्स अगर मार्क किए हुए हैं तो हमारे पास में एक्चुअली सॉल्व करने के लिए कितने रीजन आ जाते हैं, पांच रीजन आ जाते हैं, तो पांच अलग अलग इक्वेशन बना के आपको सॉल्व करना पड़ेगा। Let us not do that, है ना। Let us use the idea of substitution, let us use the idea of substitution, है ना, ताकि हम जल्दी अपने आंसर तक पहुंच पाए। Alright, so, uh, let for some time x square is equal to t. अगर x square equal to t है तो अब मुझे यहाँ पे क्वेश्चन देख के बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि t minus nine plus mod के अंदर t minus four, uh, is equal to five अगर मुझे सॉल्व करना है तो यहाँ पर मुझे अब दो ही क्रिटिकल पॉइंट्स नजर आ रहे हैं, फोर एंड नाइन, दो ही क्रिटिकल पॉइंट्स है फोर एंड नाइन, ठीक है। तो अब यहाँ पर सॉल्व करने के लिए थोड़ा आसान हो गया, फोर यहाँ पर लेते हैं, नाइन यहाँ पर लेते हैं, ठीक है। सो दो आपके यहाँ पे क्रिटिकल पॉइंट्स की वजह से तीन रीजन क्रिएट हो रहे हैं। हमें अब पता है कि दोनों क्रिटिकल पॉइंट के राइट में मॉड दोनों कैसे ओपन होंगे, प्लस साइन के साथ में, मतलब t minus nine plus t minus four becomes equal to five. So two t becomes equal to how much, ये हो जाएगा आपका एटीन के बराबर। So t becomes equal to nine in our first case. फिर से यहां पर देखो आपका बाउंड्री सिचुएशन आ रहा है तो आप इसको एक्सेप्ट कर लोगे, बाउंड्री कंडीशन आ रहा है तो आप इसको एक्सेप्ट कर लो, कोई टेंशन वाली बात नहीं, ठीक है। फिर बीच में आ जाते हैं, अगर फोर और नाइन के बीच में अगर आप यहां पे डिस्कशन करोगे तो क्या होगा, फोर और नाइन के बीच में आपका जो नाइन है उसके लेफ्ट में आ चुके हो तो फिर ये वाला मोड आपका नेगेटिव के साथ में ओपन होगा। So minus t plus nine negative कर दिया इसको, और अगला वाला अभी भी प्लस के साथ में ओपन होगा क्योंकि आप फोर के राइट में हो, ठीक है। सो ये आपका इक्वेशन ऐसा कुछ बनता है। अब यहां पे ये कैंसिल हो गया और आपको ये कैलकुलेट करके मिल रहा है फाइव is equal to five. इसका क्या करें, ये तो बड़ा अजीब हो गया, हमने ऐसा तो पहले कभी सॉल्व किया नहीं। हम सॉल्व करना चाह रहे थे टी के लिए, लेकिन टी ही कैंसिल हो गया, और टी कैंसिल होने के बाद में जो इक्वेशन आ रही है that is equal to five is equal to five. तो आप क्या करें, तो इसका यह मतलब होता है कि आप यहां पे टी का कोई भी वैल्यू डालो, अल्टीमेटली फाइव और फाइव इक्वल तो हो ही जाएंगे ना। इसका मतलब इस रेंज में लाई करने वाले सारे के सारे जो आप टी इमेजिन कर सकते हो वो सभी आपके आंसर में आना चाहिए। इस रेंज में लाई करने वाले जो भी आप यहां पे वैल्यूज इमेजिन कर पा रहे हो वो सभी आपके आंसर में आना चाहिए। ये बेसिकली यहां पे इंडिकेट करता है, ठीक है, क्योंकि five equal to five is true always. लेकिन ऑलवेज मतलब क्या, ऑलवेज मतलब जब जब ऑलवेज पॉसिबल है, है ना। इस केस के अंदर जब जब आप डिस्कशन करोगे तो आपको यहां पे हमेशा सेटिस्फाई करने वाला यहां पर इक्वेशन मिलेगा। जैसे कि आप यहां पे करके भी देख सकते हो, जैसे कि फाइव डालो इसके अंदर, फाइव डालोगे तो ये कितना हो जाएगा, माइनस फोर का मॉड, माइनस फोर का मॉड कितना हो जाएगा फोर, और यहाँ पे फाइव डालोगे तो कितना हो जाएगा वन का मॉड, वन का मॉड कितना हो जाएगा वन, दोनों को ऐड करो तो आपका इसमें कितना आंसर आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, ठीक है। ऑलराइट, तो ये आपको फिर से कुछ नया सिखा रहा है, यहां पर आपको सारे के सारे आंसर्स इंक्लूड करने हैं। ऑलराइट, ओके, और अगर आप यहाँ पे फोर के भी पीछे चले आते हो तो आपके दोनों के दोनों नेगेटिव के साथ में ओपन होंगे, तो ये हो जाएगा minus t plus nine and minus t plus four is equal to five. This is giving us two t is equal to कितना हो जाएगा एट के बराबर, तो टी हो जाएगा आपका फोर के बराबर, ठीक है। फिर से आपका बाउंड्री कंडीशन है तो हम यहाँ पे इंक्लूड कर लेते हैं।
तो यार दोनों ही बाउंड्री कंडीशंस इंक्लूडेड है। अब यहां पर सोचो कितना आसान है इसको विजुलाइज करना। बाउंड्री कंडीशंस दोनों ही आपकी एक्सेप्टेबल है, मतलब टी की वैल्यू 4 और 9 अगर हो जाएगी तो आप एक्सेप्ट कर लोगे, ठीक है, ऑलराइट। और इसके बीच वाले जो केसेस है वो भी सारे के सारे इंक्लूडेड है, मतलब टी की वैल्यू यहां से लेके यहां तक पूरी इंक्लूड की जा सकती है आंसर बताते समय। तो हम यहां पर बोलेंगे कि टी जो है वो कहां से कहां लाई करना चाहिए, लेस देन और इक्वल टू अगर आप यहां पे लगाना चाहते हो तो आप ऐसा कुछ एक्सप्रेशन लिखो कि वो 4 और 9 के बीच में कहीं पर भी लाई कर सकता है। ये वाला पॉइंट पकड़ में आया, 4 और 9 के बीच में आपका वेरिएबल क्या है, t। So t can go anywhere from 4 to 9 including 4 and 9, इसलिए यहां पर हमने इक्वलिटी भी लगाया है। Now this question will become a question of wavy curve method. हमारा आंसर आ चुका है, हमारा आंसर आ चुका है, लेकिन अभी यहां पर जो है टी में आंसर थोड़ी बताना है, हमें तो यहां पर आंसर बताना है एक्स के लिए। तो बेसिकली हम यहां पर बोलना चाह रहे हैं कि x square should lie between 4 and 9। तो अब यहां पर ये पहली इनइक्वालिटी अलग से सॉल्व करनी पड़ेगी, दूसरी इनइक्वालिटी अलग से आपको सॉल्व करनी पड़ेगी। तो आपका जो पहला इनइक्वालिटी का केस है that is x square is greater than और इक्वल टू 4। देख पा रहे हो ना, एक्स स्क्वायर बड़े वाले साइड है, तो ये दोनों इक्वेशन सेम लिखी मैंने, ठीक है। तो यहां पर क्या हो जाएगा, x square minus four is greater than और इक्वल टू 0, मतलब x minus two into x plus two is greater than और इक्वल टू 0। तो यहां पर वेवी कर्व मेथड का आप इस्तेमाल करेंगे, माइनस टू एंड प्लस टू आपके क्रिटिकल पॉइंट से प्लस माइनस प्लस करने पर आप यहां पर क्या बोल रहे हो कि आप प्लस वाला रीजन सिलेक्ट करो, इक्वल टू भी है तो आप यहां पे क्लोज इंटरवल भी प्लॉट कर लो, ठीक है। ये हो गया आपका डिस्कशन फॉर केस 1। आपका जो केस 2 है, आपका जो केस 2 है वो क्या है कि भाई ये वाला आपका जो है कंडीशन सेटिस्फाई होना चाहिए, which is x square should be less than और इक्वल टू 9। फिर से आप इसको लेफ्ट हैंड साइड में लेके आओगे, x square minus nine is less than और इक्वल टू 0, मतलब x minus three into x plus three is less than और इक्वल टू 0। इससे कई गुना डिफिकल्ट क्वेश्चन हमने अपने लेक्चर नंबर 2 ऑफ functions में किए हुए हैं, ठीक है, जहां पे मैंने आपके साथ में वेवी कर्व मेथड डिस्कस की थी। सो इसलिए यहां पर इतनी जल्दी जल्दी मैं कर पा रहा हूं, अदरवाइज इतने जल्दी कैसे करेंगे, है ना, जब पहले से किए हुए होंगे तभी कर पाएंगे, ठीक है। तो हमने लेक्चर 2 में ये सारा डिस्कशन किया हुआ। ये वाला आपका जो सेकंड केस है वो बोल रहा है कि आपका जो x है वो माइनस थ्री और थ्री के बीच में होना चाहिए, और ये बोल रहा है कि आपका x माइनस टू से छोटा या फिर 2 से बड़ा होना चाहिए। यहां पर मुझे दोनों की बात माननी पड़ेगी ना, because t has to lie in this range. मतलब ये वाला जो कंडीशन है लोअर बाउंड भी सेटिस्फाई होना चाहिए, अपर बाउंड भी सेटिस्फाई होना चाहिए। मतलब मुझे क्या करना पड़ेगा यहाँ पे, केस 1 और केस 2 का इंटरसेक्शन लेना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, केस 1 एंड केस 2 का इंटरसेक्शन लेना पड़ेगा, इंटरसेक्शन केस 2, ये मेरा फाइनल आंसर बनेगा, ठीक है। तो इंटरसेक्शन कैसे लेते हैं, इंटरसेक्शन अगर आपको लेना है तो आप यहां पे छोटा सा काम करो कि दोनों ही आंसर्स को एक साथ प्लॉट कर लो, minus two, minus three, two and three. ये वाला केस बोल रहा है कि आपका आंसर जो है वो माइनस थ्री और थ्री के बीच में होना चाहिए, और ये बोल रहा है पहला वाला कि आपका जो आंसर है वो माइनस टू से छोटा या फिर टू से बड़ा होना चाहिए। So where is the intersection?
केस वन हमने यहां पर जो है ब्लैक कलर से मार्क किया है, केस टू हमने रेड कलर से मार्क किया है। So intersection is what? Intersection is this blue selection जो मैं यहां पर आपको बता रहा हूं। आपका आंसर यहां पे आता है एक्स के लिए माइनस थ्री से लेके माइनस टू, यूनियन टू से लेके थ्री। यहां पर आप देखो कि आपका आंसर कितना अलग निकल कर आया है। अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चन सॉल्व किए उसके कंपैरिजन में कितना अलग आंसर है, बहुत अलग आंसर है ये। माइनस यहां पर इंक्लूड करना है सारी चीजें, है ना, तो क्लोज ब्रैकेट का इस्तेमाल किया जाए। आपका आंसर जो लिखा जाएगा वो इस तरीके से लिखा जाएगा, माइनस थ्री से माइनस टू यूनियन टू से लेके थ्री। ये बहुत ज्यादा अलग क्यों है? क्योंकि जब हम इसके पहले इक्वेशंस सॉल्व कर रहे थे तो हमारे पास में डिस्क्रीट गिने चुने वैल्यूज आ रहे थे, यहां पर एक पूरा कंटिन्यूअस इंटरवल हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। सो यहां पर यह क्यों हुआ? क्योंकि एक पूरा का पूरा रेंज हमें एक्सेप्टेबल मिल गया यहां पे, ठीक है, पूरा का पूरा रेंज यहां पे एक्सेप्टेबल मिल गया। इसके पहले पूरा रेंज एक्सेप्टेबल नहीं मिल रहा था, कुछ आंसर्स यहां पे, कुछ आंसर्स यहां पे, कुछ आंसर यहां पे मिले थे, इसलिए कुछ एक वैल्यूज हमें यहां पे फाइनली इक्वेशन की सॉल्व करके मिल रही थी, ठीक है। वैसे आप अगर पिछले वाले सवाल में नोटिस करो, यहां पर भी दो अलग अलग वैल्यूज हमें मिल रही थी, लेकिन अभी जो हमने लास्ट क्वेश्चन अभी किया है, ठीक है, इसके अंदर वी कैन लिटरली सी कि हमें पूरा पूरा इंटरवल मिल रहा है। क्लियर होता है सर बच्चों को? समझ में आ गया सर बच्चों को? यस, ऑल राइट। हाँ जी, एक बार फिर से बता दूं, एक बार देख लें सारे बच्चे फिर से, चलो जल्दी से। फिर इसके इसके बाद हमें एक बहुत ही अमेजिंग क्वेश्चन करना है, ठीक है। इसके बाद हमें बहुत ही अमेजिंग एक क्वेश्चन करना है जिसके अंदर हमें ग्राफ का इस्तेमाल करने की जरूरत पड़ेगी, तो इसको जल्दी से समझ लो। सबसे पहली बात हमने यहाँ पर नोटिस करी कि क्योंकि दो जगह एक्स स्क्वायर आ रहा था और एक्स वैक्स वाला भी यहाँ पे कोई टर्म नहीं था, तो हमने बोला कि यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन से इसको हम ज्यादा आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। So one thing that we learn new in this question is कि x square equal to t डाल के भी चीजें सॉल्व की जा सकती हैं। तो x square equal to t डाला मैंने, यहाँ पर मेरे पास में तीन अलग अलग केसेस बने। तीन केसेस क्यों बने? क्योंकि मेरे पास में दो ही क्रिटिकल पॉइंट्स है, फोर एंड नाइन। जब मैंने यहाँ पर सॉल्व किया तो मेरे पास में यहाँ पे बाउंड्री कंडीशन तो ट्रू आ ही रही थी आसपास वाली कंडीशन की वजह से, लेकिन बीच वाली कंडीशन बोल रही थी कि कोई सा भी ले लो इसके बीच में लाई करने वाला एक्स या कोई सा भी ले लो, यहाँ पे टी का वैल्यू, ये आपका इक्वेशन हमेशा सेटिस्फाई करेगा, क्योंकि टी और टी ही कैंसिल हो गया यहाँ पे। और एक्चुअली अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये भी होती कभी कभी, अगर ये इक्वेशन में राइट साइड में फाइव की जगह फोर होता तो, अगर यहाँ पे क्वेश्चन में यहाँ पे चेंज कर दूं, अगर मैं क्वेश्चन कर दूं कि ये फोर के बराबर सॉल्व करना है आपको, ठीक है, तो यहाँ पे फोर होता तो ये क्या आ जाता, five is equal to four आता, क्योंकि बाकी तो कुछ मैंने चेंज नहीं किया ना, तो ये क्या आता, लेफ्ट हैंड साइड तो फाइव बनता लेकिन राइट हैंड साइड में फोर आता, तो उस केस में तो ये इक्वलिटी कभी हो ही नहीं सकती थी। तो मैं ये बोलता कि ये तो निग्लेक्ट करने वाला केस हो गया। लेकिन यहां पर बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये पूरा का पूरा एक्सेप्ट हो रहा है। अगर क्वेश्चन में ये फोर होता तो ये निग्लेक्ट करने वाला स्टेप होता जहां पे पूरा केस निग्लेक्ट हो गया होता, ठीक है, alright, but we are doing a better question जहां पर पूरा का पूरा केस इंक्लूड हो रहा है, ठीक है, ऑलराइट। तो ये पूरा का पूरा केस अगर इंक्लूड हो रहा है तो हमारा ये आंसर है, लेकिन हमने अभी यहाँ पे जो आंसर निकाला है वो टी के टर्म्स में निकाला है, माइनस फोर से लेकर नाइन तक हम यहाँ पे सब कुछ इंक्लूड कर सकते हैं। हमें यहाँ पे अब क्योंकि एक्स के ऊपर कमेंट करना था तो now the condition on x has to be solve which can be done like this, ठीक है। आप ये काम करो, आपका आंसर आएगा।
क्लियर? ऑलराइट, अगर आपको एक्स स्क्वायर चाहिए 4 और 9 के बीच में, अगर आपको एक्स स्क्वायर चाहिए 4 और 9 के बीच में, तो आप एक्स कहां से कहां तक ले सकते हो, माइनस टू और माइनस थ्री के बीच में, या फिर 2 और 3 के बीच में ले सकते हो, ठीक है। ऑलराइट, चलो तो ये वाला क्वेश्चन करते हैं। This is a very good question. देखें एक बार सारे बच्चे यहां पे और समझो कि यहां पर अब अलग क्या हो रहा है। पहली बात तो यहां पर आपको एग्जैक्ट सॉल्यूशन निकालने के लिए नहीं बोला जा रहा, इसके पहले बोला गया था सॉल्व द इक्वेशन, मतलब मुझे एक्चुअली बताना पड़ रहा था कि यहाँ पे आंसर माइनस नाइन आना चाहिए, माइनस टेन आना चाहिए, एट आना चाहिए, टू बाई थ्री आना चाहिए, ठीक है। मुझे एक्चुअल एक्स के वैल्यूज निकाल के बताने पड़ रहे थे। यहाँ पर क्या पूछ रहा है ये, अगर इसके 4 सॉल्यूशन हैं, कौन कौन से, किसी को मतलब नहीं उससे, समझ रहे हो। यहां पर number of solutions is important, actual value of solution is not important, कि कौन कौन से आंसर है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। और यहां पे दूसरी बात क्या है कि इक्वेशन तो उसने पूरी तरह से दी नहीं है, उसने इक्वेशन में ही एक वेरिएबल डाल दिया जिसकी वैल्यू आपको फाइंड करनी है। तो वैसे भी आप सॉल्व कैसे करोगे, अगर आपका क्वेश्चन जो दिया हुआ है उसके अंदर ही एक अननोन है तो आप उसको पूरी तरह से वैसे भी सॉल्व नहीं कर सकते। तो जब भी आपका इसमें इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो हम ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं ग्राफिकली। हमने जस्ट यहाँ पर अपनी पढ़ाई स्टार्ट ही करी है, हमने यहाँ पर अभी पहला ही फंक्शन सीखा है modulus function, जिसका ग्राफ बनाते हमें आता है, ठीक है। सो, जैसे जैसे हम यहाँ पे नए नए functions पढ़ेंगे, इस तरह के ग्राफिकल अप्रोच वाले आप बहुत सारे क्वेश्चंस अब आगे चल के कर पाओगे, ठीक है। जैसे हम यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री पढ़ेंगे तो ट्रिग्नोमेट्रिक functions के भी ग्राफ होते हैं, साइन का ग्राफ होता है, कॉस का ग्राफ होता है, ठीक है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ेंगे तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का भी पैराबोला टाइप का ग्राफ होता है। तो we will be studying graph in a lot more detail. लेकिन अभी लास्ट क्लास में मुझे बताओ कि मैंने इस तरह का आपको ग्राफ ड्रॉ करना डायरेक्टली सिखाया था कि नहीं सिखाया था, ठीक है। तो ऑलरेडी मैंने आपको यहां पे डायरेक्टली ग्राफ ड्रॉ करना सिखा दिया है, ठीक है। सो नाउ उसका एप्लीकेशन आपको यहां पर करके देखना है। नाउ द आइडिया इज कि जो हमारे सॉल्यूशंस होते हैं ना, वो ग्राफिकली इंटरसेक्शन पॉइंट्स होते हैं, और ये बात आपको पता है क्योंकि बचपन में आपने एक चैप्टर पढ़ा है, आई थिंक क्लास नाइन्थ में पढ़ा है, जिसको हम बोलते हैं solution of simultaneous linear equation. Ninth में पढ़ा है कि टेंथ में बताओ, जल्दी से पढ़ाओ, जल्दी से बताओ। आपने जो, आपने जो यहां पर <clears throat> चैप्टर पढ़ा है solution of simultaneous linear equations, वो कौन सी क्लास में पढ़ा है? नाइन्थ में पढ़ा है या टेंथ में पढ़ा है, ठीक है। क्योंकि वहां से ही आइडिया बेसिकली हम आगे प्रोसीड करने वाले हैं, ठीक है। ओके, नाइन्थ में, नाइन्थ एंड टेंथ दोनों में पढ़ा है। <laughs> अच्छा, okay, alright, so ninth and tenth दोनों में पढ़ा है। तो यहां पर मैं आपको एक बार रिवाइज करवाता हूं फट से कि वो आइडिया क्या है। वो आइडिया ये है कि अगर हमारे पास में दो अलग अलग लाइंस होती हैं, लेट से एक लाइन की इक्वेशन में ले लेता हूं, एक लाइन की इक्वेशन में ले लेता हूं y is equal to two x plus one, ठीक है। और अगर मैं एक दूसरी लाइन की इक्वेशन ले लेता हूं y is equal to let say minus x plus one, है ना, कुछ तो ऐसा ले लेते हैं, ठीक है। तो अगर आप इन दोनों को प्लॉट करोगे ना, अगर आप इन दोनों को प्लॉट करोगे तो इनका जो इंटरसेक्शन पॉइंट आएगा वही इसका कॉमन सॉल्यूशन है।
जो इनका इंटरसेक्शन पॉइंट आएगा वही इसका कॉमन सॉल्यूशन है। तो हम यहाँ पे वैसे तो इसको सॉल्व कर सकते हैं डायरेक्टली, इसको सॉल्व करके हमारे पास में आंसर कितना आएगा, x इक्वल टू जीरो। दिख रहा है ना सारे बच्चों को? सॉल्व कैसे करते हैं इसको? अगर आपको सॉल्व करना है तो सॉल्व कैसे करोगे? यहाँ पर जो है थोड़ा सा रिवर्स में रिवर्स इंजीनियरिंग करोगे ना तो ज्यादा यहाँ पर आपको फायदा मिलेगा। अगर मुझे इन दोनों को सॉल्व करना है तो मैं y को एलिमिनेट करूंगा। अगर मैं y को एलिमिनेट करूंगा तो मेरे पास में इक्वेशन क्या बनेगी, two x plus one is equal to minus x plus one, one one cancel हो जाएगा, मेरे पास में थ्री एक्स इक्वल टू जीरो आएगा, इसलिए एक्स इक्वल टू जीरो। मैंने इसको सॉल्व कर लिया, मैंने y एलिमिनेट किया तो मेरे पास में x में एक इक्वेशन आई, मैंने उस x की इक्वेशन को सॉल्व कर लिया, मुझे यहाँ पे x इक्वल टू जीरो मिला। X इक्वल टू जीरो अगर मैं यहाँ पे अब इस्तेमाल कर लूंगा तो मेरे पास y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, y की वैल्यू मेरे पास में वन के बराबर आ जाएगी, ठीक है। एंड ये जो हमारे पास में पॉइंट आया है, ये जो हमारे पास में इंटरसेक्शन पॉइंट P आया है वो कितना बन रहा है, zero comma one. And interestingly enough अगर मैं इन दोनों लाइंस को प्लॉट करूंगा ना ग्राफ के ऊपर तो मेरे पास में एग्जैक्टली यही zero comma one as an intersection point नजर आएगा। याद आ गया सारे बच्चों को? I know कि आपको पता है, मैं बस याद दिला रहा हूं। आपके पास में एक लाइन है y is equal to two x plus one और आपके पास में एक दूसरी लाइन है माइनस एक्स प्लस वन, ठीक है। इन दोनों का जो इंटरसेक्शन पॉइंट है वही एक्चुअली आपने अभी सॉल्व किया है जीरो कॉमा वन। तो जो हमारे सॉल्यूशंस होते हैं ना, जो हमारे सॉल्यूशंस होते हैं, जो हमारे सॉल्यूशंस होते हैं, इन इसका जो सॉल्यूशन है वो ग्राफिकली इंटरसेक्शन पॉइंट होता है। इस बात को सबसे पहले आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है। ऑलराइट, तो हम यहां पे अब इस क्वेश्चन में ना उल्टा सोचना चाहते हैं। इस क्वेश्चन में हम उल्टा सोचना चाहते हैं। हम क्या बोलना चाहते हैं कि यार मेरे पास में ना इसको सॉल्व करने का टारगेट है, जैसे कि ये है कि मुझे ना इसको सॉल्व करना है। तो अगर ये अच्छा, इतना अच्छा क्वेश्चन होता तो मैं इसको सॉल्व कर ही लेता ना, जैसे कि इसके पहले भी मैंने सॉल्व किया ही है, कब नहीं किया सॉल्व, किया ना सॉल्व। जब यहाँ पे फाइव लिखा हुआ था तो इतना गंदा क्वेश्चन भी हमने सॉल्व कर दिया था। तो इस तरह के क्वेश्चंस अगर होते हैं तो हम तो सॉल्व तो कर ही लेते हैं फिर उसको, ठीक है। लेकिन अब यहां पे जो है मैं इसको सॉल्व वैसे कर नहीं पा रहा हूं, तो मैं अटक गया हूं। तो मैं क्या सोच रहा हूं, मैं रिवर्स में जाता हूं। मैं ऐसा करता हूं कि मेरे पास में एक इक्वेशन लिखी हुई है, क्यों ना मैं y is equal to L H S एक नया फंक्शन क्रिएट करूं and y is equal to R H S एक नया फंक्शन क्रिएट करूं जिसके मैं ग्राफ प्लॉट कर पाऊंगा। और अगर मैं ग्राफ प्लॉट कर पाऊंगा तो उनके इंटरसेक्शन स्टडी करके मुझे इंटरसेक्शन पॉइंट से पता चलेगा कि मेरे सॉल्यूशंस कितने आ रहे हैं। तो यहां पर आपको करना क्या है, आपको एक इक्वेशन जो नजर आ रही है वहां से आपको y is equal to L H S एक अपना फंक्शन जनरेट करना है जिसका आप आगे चल के ग्राफ बनाओगे, और आपको अलग से y is equal to R H S भी क्रिएट करना है, आप उसको भी प्लॉट करोगे, और y is equal to L H S, y is equal to L H S, y is equal to L H S, ये इस इक्वेशन का L H S है, और वैसे ही y is equal to R H S, ये इस इक्वेशन का R H S है। जब आप y is equal to L H S, y equal to R H S को प्लॉट करते हो तो आपको इंटरसेक्शन पॉइंट देख के पता चलता है कि इसके अंदर सॉल्यूशन आ रहा है कि नहीं आ रहा या कितने आ रहे हैं, ठीक है। और so this idea has to be taken forward, है ना।
ठीक है, तो यहां पर मुझे जो सबसे पहला टास्क नजर आता है वो क्या है कि यार मैं एलएचएस प्लॉट करता हूं, आरएचएस तो यार बहुत ही आसान है, y इक्वल टू के है, ठीक है। एलएचएस जो मुझे प्लॉट करना है that is y is equal to mod of x minus one minus two times of mod x and plus mod of two x plus one. अगर अभी तक भी, अभी तक जो हमने बात करी है वो अगर किसी को हजम नहीं हुई है तो भी यहां पर अभी आगे कंटिन्यू करो, ठीक है, उस पर अटके मत रहो, है ना, अभी आगे कंटिन्यू करो। और ये बताओ कि आपको एटलीस्ट ग्राफ तो ड्रॉ करते आता है ना। अगर मैं यहां पर आपसे पूछूं कि इसका आप ग्राफ ड्रॉ करके बताओ तो ये तो लास्ट क्लास का क्वेश्चन हो गया। आप यहां पर क्या बोलोगे कि हम तो इसको डायरेक्टली ड्रॉ कर सकते हैं सर। मुझे यहां पर बस ये बताना, बता दो सर आप कि क्रिटिकल पॉइंट्स कौन कौन से हैं, ठीक है। तो मैं बताता हूं आपको, एक क्रिटिकल पॉइंट आपके पास में जीरो है, है ना, एक क्रिटिकल पॉइंट आपके पास में क्या है, एक क्रिटिकल पॉइंट आपके पास में है, अ, वन के बराबर, है ना, ये वाला वन देता है, और ये वाला क्रिटिकल पॉइंट कितना है आपके उसमें, माइनस हाफ के बराबर। तो हमने ग्राफ ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले क्या बात नोटिस करी थी कि हमें क्रिटिकल पॉइंट्स के आउटपुट तो इस्तेमाल करने की जरूरत वैसे भी पड़ती है, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक एक करके आउटपुट निकाल लेते हैं। जीरो डालने पर क्या होगा, जीरो डालने पर ये वन बनेगा, जीरो डालने पर ये जीरो हो जाएगा, जीरो डालने पर ये वन बनेगा, ठीक है। तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो के बराबर। वैसे ही अगर मैं वन डालूंगा तो कितना हो जाएगा, y का वैल्यू वन डालूंगा तो ये जीरो हो जाएगा, वन डालूंगा तो ये माइनस टू हो जाएगा, वन डालूंगा तो फिर ये थ्री हो जाएगा और ये बनेगा वन के बराबर। और अगर मैं माइनस हाफ डालता हूं तो क्या होगा, माइनस हाफ डालता हूं तो ये हो जाएगा मेरा थ्री बाई टू के बराबर मॉड लेने के बाद। माइनस हाफ डाल के ये हो जाएगा आपका माइनस वन के बराबर मॉड सिंप्लीफाई करने के बाद, और माइनस हाफ डाल के हो जाएगा आपका जीरो के बराबर। तो ये कितना हो जाएगा वन बाई टू के बराबर। तो जो तीन क्रिटिकल पॉइंट्स है उसमें मैंने यहाँ पे y की वैल्यू भी निकाली, तो मेरे पास में एंटायर कोऑर्डिनेट है zero comma two, one comma one and minus half comma half. ये मेरे पास में सबसे पहले प्लॉट करने लायक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आ गए हैं, ठीक है। तो इनको सबसे पहले हम प्लॉट करेंगे। जीरो पे आता है दो के बराबर, जीरो पे आया दो के बराबर, ठीक है। उसके बाद वन पे आया वन के बराबर, तो यहां के मार्क कर लेते हैं इसको, वन पे आया वन के बराबर, और लास्ट में देखो माइनस हाफ पे आया हाफ, माइनस हाफ पे आया half, yes alright. So minus half यहां कहीं है तो हाफ यहां कहीं है, ठीक है, माइनस हाफ पे आया half, alright. So we have three important points जो हमारे यहाँ पे, अ, क्रिटिकल पॉइंट्स के ऊपर आउटपुट्स क्रिएट हो रहे हैं। तो हमें क्या पता है, हमें पता है कि यार इनके बीच में तो चेंजेस वैसे भी होने वाले नहीं हैं। तो आप इन दोनों क्रिटिकल पॉइंट्स को ज्वाइन कर दो। लास्ट क्लास में हमने किया है बच्चों, अगर किसी ने मिस कर दिया तो प्लीज लास्ट क्लास देख लेना, ठीक है। Maintaining continuity is very important. तो ये तो आपका फिगर में आने ही वाला है, ये जो आपका ये पोर्शन है ये तो आने ही वाला है। अब वन के राइट में और माइनस हाफ के लेफ्ट में क्या होगा, अगर आपको वो चेक करना है तो हम यहाँ पे एडिशनल पॉइंट्स इनपुट में डालने पड़ते हैं। याद आ रहा है डिस्कशन? तो हम यहाँ पर एडिशनल पॉइंट्स ले सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं एडिशनल पॉइंट ले सकता हूं x equal to two. X equal to two अगर मैं लूंगा तो मेरे पास में यहाँ पे कैलकुलेशन क्या हो जाएगी, y की, y की वैल्यू आएगी यहाँ पे टू डालने पर ये हो जाएगा वन, फिर ये हो जाएगा आपका माइनस फोर, फिर ये हो जाएगा आपका इसमें टू डालने पर प्लस फाइव, ठीक है। तो ये कितना हो रहा है, ये हो रहा है आपका फिर से दो के बराबर, ठीक है।
ऑल राइट, तो यहां पर हो गया ये दो, तो इसको प्लॉट कर लेते हैं। दो डालने पर आपका आंसर बनता है दो के बराबर, ठीक है। तो आपका ग्राफ ऐसे ऊपर जाने वाला है फिर अब, और वैसे ही मुझे माइनस हाफ के लेफ्ट में भी एक पॉइंट चाहिए तो माइनस वन ले लेते हैं। तो अगर मैं x की वैल्यू माइनस वन लेता हूं तो मेरे पास y का वैल्यू कितना आता है, माइनस वन लेने पर यह हो जाएगा दो, ओके, माइनस वन लेने पर यह हो जाएगा माइनस दो, और माइनस वन लेने पर हो जाएगा वन। ओके, तो हमारा यहां पे वैल्यू कितना बना वन, तो माइनस वन पे होता है वन, तो इसको यहां पे ड्रॉ कर दो, है ना, एक बार पॉइंट सारे बच्चे चेक कर लेना। सो ये जाएगा अब यहां पे ऊपर इस तरह से, ठीक है। तो इस बार हमारे पास में जो ग्राफ बना है that is a W kind of graph, ठीक है। तो हमने यहां पर अपना एलएचएस का ग्राफ सक्सेसफुली प्लॉट कर लिया। क्यों? क्योंकि हमने यहां पर इसको ड्रॉ करने का शॉर्टकट सीखा हुआ है। अदरवाइज आपको पता है कितनी जहमत उठानी पड़ती है आपको, अदरवाइज आपको पता है कितनी जहमत उठानी पड़ती है। यहां पर आपको एक्चुअली क्रिएट करने पड़ते हैं अलग अलग डेफिनेशंस और फिर आपको आगे प्रोसीड करने की जरूरत पड़ती है, ठीक है। ऑलराइट, तो हमने ये जो है बहुत जल्दी इसको प्लॉट कर लिया है, केवल वैल्यू सब्स्टिट्यूट किए, पांच वैल्यू सब्स्टिट्यूट किए मैंने और मेरा पूरा ग्राफ बन गया। पांच वैल्यूज की मदद से मेरा पूरा ग्राफ बन गया है, ठीक है। इट इज दैट इजी। तो ये तो हो गया आपका अपने एलएचएस का ग्राफ, आपने y is equal to LHS successfully plot कर दिया। अब आपको ड्रॉ करना है y is equal to RHS। अब y is equal to RHS मतलब क्या है भाई? Y is equal to RHS मतलब y is equal to k। अब k तो कोई कांस्टेंट क्वांटिटी है ना, तो y is equal to अगर ये टू है तो एक पर्टिकुलर हॉरिजॉन्टल लाइन आएगी, y is equal to constant कैसा होता है, हॉरिजॉन्टल लाइन होती है, ठीक है। अब k की वैल्यू मुझे एक्चुअली पता नहीं है, मुझे एक्चुअली ना वही निकालना है, फाइंड करना है मुझे k, ठीक है। Find k for which the following equation has four solutions. तो सॉल्यूशन कैसे दिखाई देते हैं? सॉल्यूशन इंप्लाइज इंटरसेक्शन पॉइंट्स, इस बात को ध्यान रखो। Solution implies intersection points, intersection points, लेकिन किसके? Intersection points of y is equal to LHS and y is equal to RHS, ठीक है। आप कोई सी भी अगर इक्वेशन के सॉल्यूशंस विजुअलाइज करना चाहते हो तो इक्वेशन आपके पास में है, इक्वेशन अगर आपके पास में तो उसके अंदर पक्के से एलएचएस में कुछ लिखा हुआ होगा, आरएचएस में कुछ लिखा हुआ होगा। तो आप y is equal to LHS अलग से प्लॉट कर लो, y is equal to RHS अलग से प्लॉट कर लो और उनके इंटरसेक्शन पॉइंट्स को आप क्या करो, स्टडी करो, ठीक है। ओके, तो मुझे यहां पे इस तरीके से इमेजिन करना है k का वैल्यू कि मेरे पास में चार अलग-अलग इंटरसेक्शन पॉइंट्स आ जाएं and y is equal to k ultimately होने वाली क्या है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन होने वाली है, ठीक है। It has to be a horizontal line y is equal to k। तो y is equal to k यहां पर डाल के कोई फायदा है क्या? नहीं, यहां पर दो ही इंटरसेक्शन पॉइंट्स आ रहे हैं। Y is equal to k यहां पर डाल के कोई फायदा है क्या? नहीं, यहां पे एक भी इंटरसेक्शन पॉइंट नहीं आ रहा है, ठीक है। Y is equal to k यहां पर डाल के फायदा है क्या? नहीं, यहां पर भी डाल के फायदा नहीं है, यहां पर भी अभी मेरे पास में कम ही इंटरसेक्शन पॉइंट्स आ रहे हैं। There is a very specific range जो मैं लेना चाहूंगा which is between 1 and 2। अगर मैं अपनी यहां पर जो रेड कलर की लाइन है उसको अगर 1 और 2 के बीच में मेंटेन करूं तो मेरे पास में पक्के से 4 इंटरसेक्शन पॉइंट्स आएंगे। मतलब अभी यहां पर ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट्स है आप विजुअलाइज कर पा रहे हो, आप यहां पे विजुअलाइज कर पा रहे हो कि आपका यहां पर, अ, जो है आंसर्स कैसे कैसे होंगे, ठीक है। एक आंसर आपका माइनस हाफ और वन जीरो के बीच में होगा, एक आंसर आपका यहां पर माइनस हाफ से पीछे होगा, ठीक है। इस तरह से आपको इसमें चार अलग-अलग इंटरसेक्शन पॉइंट्स आ रहे हैं। लेकिन इसके लिए आप यहां पर ये रेड लाइन को कितना ऊपर और कितना नीचे ले जा सकते हो, आप यहां पर इसको कहां कहां ले जा सकते हो। देखो यहां से इसके नीचे अगर चला जाएगा 1 के नीचे तो फिर ये जो आपका कंट्रीब्यूट कर रहा है इंटरसेक्शन पॉइंट्स में वो कंट्रीब्यूट नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो हमें यहां पर इसको 1 के ऊपर रखना पड़ेगा के की वैल्यू को, और हाफ के नीचे भी रखना पड़ेगा, क्योंकि आप अगर बहुत ऊपर ले जाओगे तो फिर से आपको यहां पे कम इंटरसेक्शन पॉइंट्स मिल रहे हैं। So from here directly with the graph we conclude कि इसका मतलब आपका के क्या होना चाहिए, के होना चाहिए आपका 1 और 2 के बीच में। पॉइंट समझ में आया, मजा आया, ग्राफ का इंपॉर्टेंस समझ में आया, ग्राफिकली सॉल्यूशन कैसे निकालते हैं वो भी समझ में आया, ठीक है। ऑलराइट, बहुत बढ़िया, चलो ग्रेट। तो यार ऐसे ही मजे से हम जो है अपना डिस्कशन करते रहेंगे। रैंडम लेडी कैंसिल बोर्ड 2021 आईसीएसई, अच्छा ये हैशटैग आप क्या ट्रेंड करवाने की कोशिश कर रहे हो? देखो अगर यहाँ पे समझदार लोग होंगे तो अगर, अ, जो है, अ, क्लास टेंथ के अगर कैंसिल किए तो ऐसा तो है नहीं कि यार कि, अ, 2 साल छोटे बच्चे जो जनरेशन है वो हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना, बड़ी जनरेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ऐसा तो होता नहीं है, ठीक है। सारे बच्चे इक्वली इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Alright, so, uh, let us, let us see कि यहाँ पर जो आपको अभी यहाँ पे ट्वेल्थ बोर्ड के लिए वेट करने के लिए बोला गया है, ठीक है, वो वेट होता है या फिर कुछ ना कुछ उसमें भी कुछ उपाय निकालते हैं, ठीक है। अ, और वैसे यहाँ पे टेंथ आईसीएसई में भी कुछ ना कुछ जो अच्छा डिसीजन है निकल के आ जाना चाहिए। आई थिंक महाराष्ट्र बोर्ड वगैरह ने ऑलरेडी यहाँ पर जो है कुछ ना कुछ अच्छे डिसीजंस ले लिए हैं। सीबीएसई बोर्ड भी यहाँ पर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, जिसने एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन यहाँ पे, अ, जो है डिसीजन जो है कैंसिलेशन का ले लिया है क्लास टेंथ बोर्ड का। तो होपफुली यहाँ पर आईसीएसई भी बहुत जल्दी कुछ ना कुछ करेगा, ठीक है। नॉट श्योर क्योंकि हम नहीं जानते किसी को भी वहाँ पर और वहाँ पर क्या डिस्कशन चल रही है वी डोंट नो, बट होना तो यही चाहिए कि सभी एक जैसा बेसिकली डिसीजन ले, ठीक है। एक बोर्ड ले रहा है एग्जाम, एक बोर्ड नहीं ले रहा है एग्जाम, तो ऐसी ऐसी चीज़ें वैसे तो नहीं होना चाहिए। ऑल राइट, तो हमने यहाँ पर इतना सारा डिस्कशन करके फाइनली क्या सीख लिया है, हमने मॉडुलस इक्वेशंस सॉल्व करना सीख लिया है, ठीक है। लेकिन आज जैसे कि मैंने आपको बोला था कि हमारे यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट पोर्शंस कवर होने वाले हैं, मॉडुलस इक्वेशंस एंड मॉडुलस इनइक्वालिटीज। अब मॉडुलस इनइक्वालिटीज का अपना इंपॉर्टेंस है और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंस है, ठीक है। मॉडुलस इनइक्वालिटी है ना, अभी मैंने जहां पे यहाँ पे जैसे प्लस पे अभी जो है ट्वेल्थ के बच्चों को पढ़ाना स्टार्ट किया है, तो वहाँ पे जो बच्चे अभी यहाँ पर आ रहे हैं ना, वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही रिपोर्ट कर रहे हैं कि सर ये सारी चीज़ें हमने नहीं करी, इसलिए हमें डोमेन के क्वेश्चंस, रेंज के क्वेश्चंस करने में दिक्कत आ रही है, ठीक है। आप बच्चे ये गलती मत करना, ठीक है। तो यहाँ पे पहली बात तो यह है कि अगर आपको वाकई जो है ना JEE की जो पूरी जर्नी है वो अगर सही तरीके से बिना किसी टेंशन के अगर करनी है ना, कवर करनी है, तो यार एजुकेटर्स जो बोल रहे हैं ना वो सुन लिया करो सीधे सीधे, है ना, सुन ही लिया करो ना यार, क्यों मतलब अपना लॉजिक क्यों लगाना है उसके अंदर, <laughs> ठीक है। बोल रहे हैं कि इंपॉर्टेंट है तो आज ही प्रैक्टिस कर लेना है इसको, ठीक है। और बोल रहे हैं कि यहाँ पे रेगुलर क्लास अटेंड करना इंपॉर्टेंट है तो रेगुलर क्लास अटेंड कर लिया करो, क्योंकि दिसंबर में जाके आप में से ही कुछ बच्चे हैं जो रोएँगे और बोलेंगे सर हमारा बहुत ज्यादा बैकलॉग हो गया है, अब आप कुछ उपाय बताओ कि वो बैकलॉग हम कवर कर पाए। बैकलॉग मतलब आपने कुछ ना कुछ टॉपिक्स छोड़ दिए हैं, या तो आपने उनके लेक्चर्स ही नहीं देखे, या फिर आपने लेक्चर्स देखे तो प्रैक्टिस नहीं करी है, या फिर आपने प्रैक्टिस करी तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस नहीं देखे, ठीक है। कहीं ना कहीं आपको कुछ ना कुछ छूट गया और ऐसा होता है, ठीक है। अगर आप डेडिकेटेड नहीं हो, अगर आप यहाँ पे पूरी तरह से लगे हुए नहीं हो, तो कुछ ना कुछ आपका छूटते जाएगा, बीच बीच में से कुछ ना कुछ छूटते जाएगा, ठीक है। एंड इन द एंड आपको दिसंबर में जाके लगेगा यार अब मुझे पूछना पड़ेगा सर से कि यार ये अब मैं कैसे करूँ, इतना बड़ा जो है गड़बड़ हो गई मेरे से, ठीक है। बेहतर तो यही होगा कि आप वही गलतियाँ ना करें जो आपके सीनियर्स ने करी है। और आपके सीनियर्स का मतलब ये नहीं कि जो 2021 या 2022 में देने वाले हैं पेपर, सीनियर्स मतलब 10 साल भी पहले की अगर बात करोगे तो हर कोई यही गलती करता है कि वो रेगुलर नहीं रहते हैं और फिर जो है कुछ ना कुछ इतना बर्डन हो जाता है उनके ऊपर कि उनको टॉपिक्स अल्टीमेटली छोड़ने पड़ जाते हैं, ठीक है। So let us not do that, ठीक है। मॉडुलस इनइक्वालिटी पढ़ना स्टार्ट करते हैं। मॉडुलस इनइक्वालिटी फिर से अगर आपको सॉल्व करना है तो सबसे बेसिक आइडिया जो यहाँ पर आपको यूज करना है वो तो यही वाला है, है ना, कि अगर इक्वालिटी की जगह अगर आपको यहाँ पे इनइक्वालिटी कोई दे दे, इक्वालिटी की जगह अगर आपको कोई इनइक्वालिटी दे दे, तो यहाँ पर हमारे पास में ऑब्वियसली दो अलग-अलग टाइप की मेजरली इनइक्वालिटीज होती है, एक लेस देन वाली होती है और एक ग्रेटर देन वाली होती है। तो दोनों के यहाँ पे हम केसेस डिस्कस करने वाले हैं। लेस देन के लिए अलग तरह से सॉल्व होता है चीजें और ग्रेटर देन के लिए अलग तरीके से सॉल्व होती हैं, ठीक है। ये जो डिस्कशन है ये सुनने से आपको लगेगा यार बहुत आसान है, वैसे आसान है, ठीक है, लेकिन इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा है। तो यहां पर सोच के देखो कि अगर कोई आपसे ये बोलता है कि एफ एक्स एक एक्सप्रेशन है जिसका मॉड्यूलस ए क्वांटिटी से कम आना चाहिए, तो यहां पर आपको सबसे आसान रहेगा अगर आप यहां पे मॉडुलस का जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है उसके ऊपर चले जाओगे तो। मॉडुलस का बेसिक अंडरस्टैंडिंग होता है डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन। मॉडुलस का बेसिक अंडरस्टैंडिंग होता है डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन, ठीक है। तो मैं यहां पे बेसिकली एक ऐसे फंक्शन एफ एक्स, ऐसे एक्सप्रेशन एफ एक्स का डिस्कशन करना चाह रहा हूं जिसका मॉड कम है ए से, मतलब मॉड मतलब डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन कम है ए से। तो ए से कम डिस्टेंस अगर आपको चाहिए तो आप कहां से कहां तक जा सकते हो, ओरिजिन से आप कितना दूर जा सकते हो, मैक्स टू मैक्स आप ए तक जा सकते हो, ताकि आपका डिस्टेंस जो है ए या ए से कम रहे। अगर इक्वालिटी लगी है तो आप ए को भी इंक्लूड करोगे, अगर इक्वालिटी नहीं लगी है तो आप ए को इंक्लूड नहीं करोगे, है ना। एंड पॉइंट को इंक्लूड करना है कि नहीं करना है वो किस पे डिपेंड करता है, हमारे इनइक्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है। लेस देन है तो एंड पॉइंट को इंक्लूड नहीं करना है, लेस देन और इक्वल टू है तो एंड पॉइंट को इंक्लूड करना है।
लेकिन जैसे हमने यहाँ पे डिस्कस किया था यार डिस्टेंस जो है वो तो दोनों साइड सेम ही होता है ना, डिस्टेंस तो डिस्टेंस होता है, डिस्टेंस में क्योंकि डायरेक्शन तो होती नहीं है, ठीक है। तो हमें यहां पर क्या देखना पड़ेगा कि यार इस साइड के भी हमारे सॉल्यूशंस बन सकते हैं। अगर आप ये बोलते हो कि एफ एक्स का डिस्टेंस ए से कम होना चाहिए, एफ एक्स का डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन ए से कम होना चाहिए, तो आप ए डिस्टेंस इस साइड भी जा सकते हो और इस साइड भी जा सकते हो। आपने यहां पे परमिशन दे दी, यहां से यहां तक जाने की आपने बेसिकली अपने एफ एक्स को परमिशन दे दी। तो अब इस चीज को हम लिखेंगे कैसे? इस चीज को हम कुछ इस तरह से लिखेंगे कि आपका एफ एक्स जो है वो माइनस ए से बड़ा हो जाए एंड, क्योंकि माइनस ए से बड़ा तो बहुत बड़ा हो सकता है, है ना, माइनस टेन से बड़ा क्या हंड्रेड है? हाँ, hundred is greater than minus ten, लेकिन क्या वहां तक जाने की परमिशन है? नहीं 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 नहीं, वहां तक जाने की परमिशन नहीं है। आपका एफ एक्स माइनस ए से बड़ा होना चाहिए, लेकिन छोटा भी होना चाहिए, किससे? ए से छोटा भी होना चाहिए। अगर आपको कोई एक ये छोटी सी इनइक्वालिटी दे रहा है मॉडुलस इनइक्वालिटी सॉल्व करने के लिए, तो आप यहां पर इसके दो टुकड़े करोगे, एक टुकड़ा ये है और एक टुकड़ा वो है। जैसे कि इसके पहले भी हमने यहां पे दो पोर्शंस में सॉल्व इक्वालिटी के केस में भी किया था। लेकिन जब आप यहां पे इनइक्वालिटी सॉल्व करोगे तो आपके इसमें यहां पे अब डिस्टिंक्ट जो है डिस्क्रीट वैल्यूज नहीं निकल कर आएंगे। इक्वालिटी सॉल्व करें तो हमारे पास में टू बाई थ्री है ना, माइनस नाइन, माइनस फिफ्टीन, इस तरह से अलग अलग वैल्यूज निकल कर आ रहे थे। जब हम इनइक्वालिटी सॉल्व करेंगे तो हमारे पास में पूरे पूरे इंटरवल्स निकल कर आएंगे, ठीक है। तो अब यहां पर करना क्या पड़ेगा, यहां से हमारे पास में एक इंटरवल आएगा जो अलाउड है इसके हिसाब से, और यहां से हमारे पास में एक इंटरवल निकल कर आएगा, एक इनइक्वालिटी है ना, ये इनइक्वालिटी सॉल्व करना हमने वेवी कर्व मेथड से सीख लिया, ठीक है। तो मेरे पास में यहां से भी क्या होगा, यहां से भी मेरे पास में एक इनइक्वालिटी का आंसर निकल कर आएगा। लेकिन मुझे ध्यान क्या रखना है कि भाई बीच में एंड है, इससे बड़ा होना भी जरूरी है और इससे छोटा होना भी जरूरी है। और एंड का मतलब क्या होता है, एंड का मतलब होता है कि आपको दोनों आंसर्स का इंटरसेक्शन करके फाइनल आंसर निकालना है, क्योंकि आपको वो एक्स चाहिए जिसके लिए ये बात भी ट्रू हो और ये बात भी ट्रू हो, मतलब कॉमन वैल्यू चाहिए आपको जो दोनों कंडीशंस के लिए ट्रू हो रही है, वो हमें यहां पे इस तरह के केसेस में सॉल्व करके बतानी होती है, ठीक है। ये कौन सा है, लेस देन वाला केस है, लेस देन इक्वल टू वाला भी यही केस है, लेस देन वाला भी यही केस है, लेस देन इक्वल टू वाला भी यही केस है। बस यहां पर एंड पॉइंट्स इंक्लूड करना है कि नहीं करना है वो यहां पे आपको डिपेंड करता है कि लेस देन है या फिर लेस देन इक्वल टू है। लेकिन अगर ग्रेटर देन है तो सोचो क्या होगा। अगर आपको कोई बोल रहा है कि एफ एक्स एक ऐसा एक्सप्रेशन जिसका मॉड ए से बड़ा है, मतलब सीधी सीधी बात आप क्या करना चाह रहे हो कि उसका डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन ए से बड़ा है, मतलब आपको तो बहुत दूर जाना पड़ेगा ना, आपको ओरिजिन से कितना दूर जाना पड़ेगा, आपको ए डिस्टेंस से भी ज्यादा दूर जाना पड़ेगा। अगर आपका फंक्शन ये कंडीशन सेटिस्फाई कर दे कि वो खुद ए से बड़ा है, अगर आपका फंक्शन ही अगर ए से बड़ा हो जाएगा तो उसका मॉड भी ए से बड़ा हो जाएगा। या फिर डिस्टेंस अगर आप नेगेटिव साइड में अगर देखना चाह रहे हो तो यहां पर भी आते आते आप ए डिस्टेंस तो कवर कर ही चुके हो, लेकिन आपको mod is greater than a का मतलब समझ में आता है ना कि डिस्टेंस ए से बड़ा हो जाना चाहिए। सो अगर डिस्टेंस ए से बड़ा हो रहा है तो भाई यहां तक आते आते आपका डिस्टेंस ए कंप्लीट हो गया, तो इससे भी दूर चले जाओगे तो डिस्टेंस आपका ए से बड़ा हो जाएगा। तो ये जो आपका वैल्यू है ये क्या है, ये बेसिकली रिप्रेजेंट कर रहा है माइनस ए से भी छोटा।
वैल्यू वाइज अगर मैं बोलूंगा तो फिर यहां पर नेगेटिव वैल्यूज है ना, तो जितना दूर जाएंगे उतना नेगेटिव वैल्यू छोटी हो जाएगी। जैसे यहां पे अगर माइनस टू है, यहां पे अगर माइनस टेन है, तो ये और छोटा हो गया ना, ये और छोटा हो गया। तो आप क्या बोल सकते हो कि आपका एफ एक्स का जो एक्चुअल वैल्यू है वो माइनस ए से भी छोटा हो जाए। क्लियर? लेकिन यहां पर लिखा है हमने और, क्योंकि यहां पर दोनों चीजें साथ में ट्रू होना जरूरी नहीं है। अगर आपका एफ एक्स ये कंडीशन सेटिस्फाई करता है कि वो ए से बड़ा हो जाए तो भी आपका यहां पर जो है मॉड का वैल्यू सेटिस्फाई कर जाएगा, it will be greater than a. और अगर आपका एफ एक्स का वैल्यू माइनस ए से छोटा हो जाएगा तो भी आपको दिक्कत नहीं है। ये दोनों साथ में तो वैसे भी एग्जिस्ट नहीं कर सकते हैं ना। आपका एफ एक्स का वैल्यू ए से बड़ा भी हो जाए और माइनस ए से छोटा भी हो जाए, दोनों चीजें साथ में तो वैसे भी एग्जिस्ट नहीं कर सकती। हमें यहां पर क्या करना रहेगा, और कंडीशन के साथ में अपने क्वेश्चन को सॉल्व करना पड़े, पड़ेगा, विच मींस कि हम यहां पर दोनों इनइक्वालिटीज का जो आंसर आएगा उसका यूनियन करेंगे। क्या करेंगे इस केस में, और लेना है मतलब यूनियन करना है इसके आंसर का और इसके आंसर का। दो अलग अलग इनइक्वालिटीज जब भी हम सॉल्व करते हैं तो हमें यहाँ पे पूरे पूरे इंटरवल्स मिलते हैं, ठीक है। उन इंटरवल्स का हमें क्या करना है, यूनियन करके अपना फाइनल आंसर रिपोर्ट करना है। क्योंकि आप यहाँ पर जो है थोड़ा सा यहाँ पे जो है पहले इक्वेशन सॉल्व करके बैठे हो तो आपको एक तो क्लैरिटी मिल गई होगी कि जब तक मेरे पास में यहाँ पे राइट हैंड साइड में कांस्टेंट वैल्यू है ना, तभी तक मैं इतने आसानी से इस थ्योरी डिस्कशंस का इस्तेमाल कर सकता हूं। जैसे यहां पे चीजें गड़बड़ाएंगी, अगर आपको यहां पे एफ एक्स का मॉड और राइट साइड में यहां पे फिर से एक्स वाली कोई क्वांटिटी मिली, आपको यहां पे केसेस ब्रेक करने पड़ेंगे, there is no other way out, है ना। और ये अच्छी बात क्या है उसके अंदर केसेस ब्रेक करने में कि वो तो हमने लास्ट लेक्चर में सीख लिया, ठीक है। सो हमें यहाँ पे इक्वालिटी सॉल्व करनी हो चाहे इनइक्वालिटी सॉल्व करनी हो, मॉडुलस तो ओपन करते आनी चाहिए, ठीक है। So let us start with a basic question, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन के साथ में स्टार्ट करते हैं। अगर मैं यहां पर आपको बोल रहा हूं कि mod of four minus three x is less than और इक्वल टू हाफ, तो यहां से हम बोलेंगे क्या? ये तो बिल्कुल स्टैंडर्ड हो गया ना क्वेश्चन। एफ एक्स का मॉड इज लेस देन और equal to some constant a, a की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, हाफ के बराबर है। तो ये वाला केस तो मुझे सॉल्व करते आता है। ये पहला वाला डिस्कशन है हमारा, पहला वाला डिस्कशन है। एफ एक्स का मॉड इज लेस देन है, तो हम यहां पर क्या बोलेंगे, माइनस ए से बड़ा भी करो एंड ए से छोटा भी करो। अगर आप ये करते हो तो आपका मॉड डेफिनेटली हाफ से छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर दोनों केसेस क्या बनना चाहिए आपका, कि आपका जो एफ एक्स है फोर माइनस थ्री एक्स वो बड़ा हो जाए माइनस हाफ से एंड वो छोटा हो जाए, वो छोटा हो जाए हाफ से। माइनस हाफ से बड़ा मतलब जीरो के साइड जा रहे हैं, जीरो के पास जा रहे हैं, मतलब मॉड कम हो रहा है। माइनस हाफ से बड़ा, माइनस हाफ से बड़ा, माइनस हाफ से बड़ा कहां पे होता है, है ना, इमेजिन करके देखो यहां पे माइनस हाफ से बड़ा मतलब आप इस तरफ जा रहे हो, माइनस हाफ से बड़ा तो बड़े वैल्यूज कहां पे, नंबर लाइन के ऊपर राइट हैंड साइड में, तो आप जीरो के पास जा रहे हो, जीरो के पास जा रहे हो मतलब डिस्टेंस कम कर रहे हो, तो आपको कम डिस्टेंस ही चाहिए ना। आपको इसका मॉड मतलब इसका डिस्टेंस ओरिजिन से हाफ से छोटा चाहिए, हाफ से छोटा चाहिए मतलब आप उस साइड जा रहे हो तो अच्छी बात है। तो मतलब आपको क्या लिखना है, ये जो फंक्शन है आपका ये माइनस हाफ से बड़ा हो जाए, है ना, माइनस हाफ से बड़ा हो जाए।
और बड़ा हो जाए मतलब ऐसा नहीं कि बहुत ही बड़ा हो गया, आपको साथ में क्या देखना पड़ेगा कि वो जो फंक्शन है वो हाफ से छोटा भी हो। अब हाफ से छोटा कर रहे हो मतलब फिर से क्या कर रहे हो आप, ओरिजिन के पास जा रहे हो, ओरिजिन के पास जा रहे हो मतलब ओरिजिन से डिस्टेंस कम कर रहे हो, ओरिजिन डिस्टेंस मतलब मॉडुलस की वैल्यू कम कर रहे हो, ठीक है। तो कमी तो चाहिए हमें, मॉड की वैल्यू हाफ से कम चाहिए, तो ये करने से भी हाफ से कम हो रही है और ये करने से भी आपकी मॉडुलस की वैल्यू हाफ से कम हो रही है, ठीक है। तो अब दोनों इनइक्वालिटीज को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर आपके पास में जो बनना चाहिए वो क्या हो जाएगा, इसको इधर, इसको इधर, इसको इधर, इसको इधर, ठीक है। तो कितना हो जाएगा four plus one by two is greater than और equal to three x. So यहाँ पर x आपका लेस देन वाली साइड चला गया, यहाँ पर अगर आप इसको सॉल्व करते हो तो कितना हो जाएगा nine by two, nine by two को अगर आप थ्री से डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा थ्री बाई टू, और आपका x कैसा है, लेस देन वाली साइड में चला गया है ना, तो x has to be less than three by two, ऐसा आप लिखोगे फाइनली आंसर में, ठीक है। और अगर आप राइट हैंड साइड को सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा, इसको उस साइड, इसको उस साइड, ठीक है। तो यहां पर जब आप four minus one by two करोगे तो हो जाएगा सेवन बाई टू, और आपका थ्री एक्स जो है वो ग्रेटर देन वाली साइड चला गया है, तो आप जब यहाँ पे थ्री से डिवाइड करोगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा कि सेवन बाई सिक्स मिलेगा, है ना। ये बनेगा सेवन बाई टू, थ्री से डिवाइड करोगे सेवन बाई सिक्स, और एक्स गया है क्योंकि ग्रेटर देन वाली साइड, तो यहाँ पर आपका ऐसा आंसर रिपोर्ट होगा ग्रेटर देन और इक्वल टू सेवन बाई सिक्स। तो हमें यहां पर करना क्या है, एंड करना है, मतलब दोनों का इंटरसेक्शन करना है, ठीक है। क्या करना है, दोनों का इंटरसेक्शन। एक आंसर आपके पास में आया है कि सेवन बाई सिक्स से बड़ा हो जाए, और एक आंसर आपके पास में आया है थ्री बाई टू से छोटा हो जाए। तो इंटरसेक्शन क्या है, सेवन बाई सिक्स और थ्री बाई टू के बीच में, लेकिन यहां पे सेवन बाई सिक्स और थ्री बाई टू दोनों इंक्लूडेड होना चाहिए। ऑप्शंस में से काफी घटिया है यहाँ पे, है ना। ऑप्शंस यहाँ पर जो है देखते से कई सारे बच्चों ने मार्क कर दिया होगा, लेकिन तब भी यहाँ पर एक्सपेक्ट करो कि एग्जाम में इससे बेटर ऑप्शन आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आंसर सी है। Let us try to solve one more question, एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। चलो फिर से यहां पर आपके इसमें स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन है, यस और नो। क्या ये स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन है? एफ एक्स का मॉड ग्रेटर देन ए, ये तो अभी थ्योरी पढ़ के आए हम, लेकिन ग्रेटर देन के केस में क्या बोलते हैं हम, दोनों केसेस जो हम क्रिएट करेंगे उनका यूनियन लेंगे अल्टीमेटली, ठीक है। तो यहां पर हमारे केसेस कैसे बनेंगे, है ना, अगर किसी को सॉल्व करना है तो पॉज कर सकता है। यहां पर हमारा जो केस वन बनेगा वो क्या है कि आपका जो एफ एक्स है ना वो खुद ही दो से बड़ा हो जाए। अगर वो दो से ही बड़ा हो गया तो उसका मॉड भी दो से बड़ा हो जाएगा। दिस इज केस वन, ठीक है। मतलब यहां पर आपको याद आ रहा है कि हमारे पास में जो एफ एक्स है, एक तो माइनस टू कंडीशन है, एक टू कंडीशन है। तो भाई अगर दो से बड़ा हो जाएगा तो उसका डिस्टेंस ऑब्वियसली ओरिजिन से दो से बड़ा हो जाएगा, अगर माइनस टू से छोटा हो जाएगा तो भी उसका डिस्टेंस दो से ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। वो दूसरा केस है, उसको बाद में सॉल्व करेंगे। तो मैं इसको सॉल्व करने के लिए क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं करूंगा। अब ये क्वेश्चन वेवी कर्व का बन चुका है। वेवी कर्व मेथड में हमने जो जो चीजें याद रखी वो सारी चीजें आपको यहाँ पे अप्लाई करनी होंगी, ठीक है। सो यहाँ पर इसको लेफ्ट हैंड साइड में लेके आओ, two x minus one upon x minus one minus two has to be greater than zero. अगर मैं एलसीएम लेता हूं तो यहाँ पर बनेगा two x minus one minus two x plus two, और नीचे आ जाएगा मेरे पास में यहाँ पे x minus one, two x two x cancel हो जाएगा, टू माइनस वन यहाँ पे वन बनेगा, तो हो जाएगा मेरे पास में one upon x minus one, it has to be greater than zero, it has to be greater than zero, ठीक है। ऑल राइट, एक सेकंड रुको, ये वाला लाइन हटाते हैं यहां से, यहां लगा लेते हैं।
ऑलराइट, सो आपका यहाँ पर जो एक्सप्रेशन बना है that has to be something like this. तो इससे सीधे से कंक्लूड क्या कर सकते हो भाई, ये फ्रैक्शन अगर आपको ग्रेटर देन जीरो चाहिए तो न्यूमरेटर तो ऑलरेडी ग्रेटर देन जीरो, डिनोमिनेटर को भी ग्रेटर देन जीरो कर दो, मतलब आप यहाँ पे बोलोगे कि आपका x ग्रेटर देन वन होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर इक्वलिटी नहीं है, ठीक है, इक्वलिटी नहीं है, इस बात का ध्यान रखना, क्योंकि क्वेश्चन में इक्वलिटी नहीं है तो मैंने भी इक्वलिटी नहीं लगाई तो यहाँ पर भी इक्वलिटी नहीं निकल कर आई फिर। और यहाँ पर आपको जो केस टू है वो क्या बनेगा बच्चों, आपका जो केस टू है, केस टू आपका बनता है यहाँ पे कि आपका जो एफ एक्स है ना वो माइनस टू से भी छोटा हो जाए। तो एफ एक्स क्या है आपका, two x minus one upon x minus one, ये माइनस टू से भी छोटा हो जाए तो आपका sign of inequality less than वाला है और राइट साइड में माइनस टू है। तो इसको अगर आप इस तरफ लेके आओगे तो हो जाएगा two x minus one upon x minus one plus two has to be less than zero. तो एलसीएम लेने पर क्या होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, ठीक है, ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, बहुत बार कर चुके हैं। सो यहां पर हमारे पास में बनता है two x minus one, LCM लेने के बाद में टू एक्स माइनस टू और नीचे आएगा आपका as usual x minus one, it has to be less than zero. तो न्यूमरेटर में आपके इसमें बना है फोर एक्स माइनस थ्री, नीचे आया है एक्स माइनस वन। तो ये रैशनल इनइक्वालिटी हमने सीख लिया है वेवी कर्व मेथड से सॉल्व करना। हमारे पास में एक तो थ्री बाई फोर पॉइंट है, एक हमारे पास में वन पॉइंट है, प्लस माइनस प्लस हमें क्या चाहिए माइनस, क्रिटिकल पॉइंट्स हमें इंक्लूड तो करना है ही नहीं, ठीक है, क्योंकि इक्वलिटी का साइन यहाँ पे नहीं है और डिनोमिनेटर वाली वैल्यूज तो वैसे भी हम इंक्लूड नहीं करते हैं, ठीक है। तो आपके दोनों आंसर्स आ चुके हैं। यहां से आपका समझो आंसर आंसर जो आया है that is x belongs to one से लेके इंफिनिटी, और यहां से आपका समझो आंसर आया है वो है x belongs to three by four से लेके वन। तो अब दोनों का आपको यूनियन करना है, अगर आप दोनों का यूनियन करोगे तो आपका आंसर क्या हो जाएगा थ्री बाई फोर से वन एंड वन से इंफिनिटी, थ्री बाई फोर से वन एंड वन से इंफिनिटी, मतलब डी आपके यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। लेकिन आप यहाँ पे मिला के ये आंसर मत दे देना, सी आंसर गलत है इस केस में, सी आंसर यहां पर गलत है, ठीक है। तो डोंट बी है ना careless while marking the answer. आप यहाँ पे इनको मिला के ऐसा नहीं कर सकते, थ्री बाई फोर से वन जा रहा है ना और वन से इन्फिनिटी जा रहा है, दोनों को मिला दो भाई, लेकिन वन तो नहीं ले सकते ना, वन तो वैसे भी नहीं ले सकते, वन तो डिनोमिनेटर को जीरो कर रहा है, तो वन तो आपके आंसर में गलती से भी नहीं आना चाहिए, ठीक है। ऑलराइट, सो सिंपल है ना। अभी हमने यहाँ पे दो क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, एक हमने लेस देन वाला सॉल्व किया है और एक हमने यहाँ पे ग्रेटर देन वाला सॉल्व किया है, ठीक है। तो इतनी थ्योरी तो हमने अभी यहाँ पे पढ़ी थी। Let us try to solve this now. फिर से ये इक्वालिटी में भी हमने यही प्रोसेस फॉलो किया था ना, मॉड के अंदर मॉड वाला भी एक क्वेश्चन सॉल्व करते आना चाहिए, ठीक है। फिर से जिसको ट्राई करना है यहाँ पे पॉज करे वो ट्राई करे जल्दी से। ऑलराइट, हम्म, JEE पोस्टपोन होगा क्या, ये आपका सवाल है। तो यहाँ पे यार स्पेकुलेशन ही अगर देना है तो भाई ऐसे स्पेकुलेशन तो कोई भी दे सकता है, ठीक है, बट यार मैं उस यूजुअली वो करता नहीं हूँ, है ना। मतलब मुझे क्या लगता है और एक्चुअली जो है जो गवर्निंग बॉडी है जो यहाँ पे कंडक्ट करने वाले एग्जाम, उसको क्या लगता है, उसमें तो अलग-अलग हो सकता है ना, क्योंकि ओपिनियंस तो सबकी अलग-अलग होती है, है ना। मेरी ओपिनियन है कि यहाँ पे जो है पोस्टपोन हो जाए तो भी क्या हो रहा है, वैसे भी दो एग्जाम हो चुकी है। <laughs> जेईई मेन में तो मेरे को लगता है दो एग्जाम वैसे ही हो चुकी है, ठीक है। अब क्या ये मतलब और एग्जाम लेके क्या ही फायदा होने वाला है, ठीक है। लेकिन बहुत सारे बच्चे यहाँ पे जो है, अ, जनवरी और फरवरी, सॉरी फरवरी और मार्च में बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट नहीं थे, उन्होंने यहाँ पर पढ़ाई करी है तो देना चाहेंगे, ठीक है। तो आधा ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स होगा जो बोलेगा कि नहीं हम तो देंगे, चाहे हम यहाँ पे जो है बीमार होकर एग्जाम देने जाए लेकिन हम जाएँगे देने, ठीक है। तो अब यहाँ पर दिक्कत ये होती है कि, अ, जो अथॉरिटी होती है उनको दोनों बेसिकली यहाँ पर जो है ओपिनियंस को वे करके, अ, सॉल्यूशन निकालना पड़ता है। लेट अस होप कि जो सॉल्यूशन आएगा वो सबके लिए सही होगा, है ना। एंड गुड थिंग इज कि हम यहाँ पर जो है, अ, उसमें इंटरफेयर तो वैसे भी नहीं कर सकते ना, तो जो भी हमारा यहाँ पर जो है डिसीजन होने वाला है उसको अल्टीमेटली हमें तो एक्सेप्ट ही करना है, ठीक है। But if you want to be on the better side तो हमने यहाँ पर अपनी जेईई की तैयारी कंटिन्यू करते रहना चाहिए, ठीक है। क्योंकि आप अगर ये सोचते रहोगे कि यहाँ पर आपकी एग्जाम होगी कि नहीं होगी, पोस्टपोन होगी या कैंसिल हो जाएगी, तो फिर आप यहाँ पे वो जो एक दो घंटे भी यहाँ पर अपने दिमाग में ले रहे हो ना ये थॉट को, तो उतना तो आपका वेस्ट हुआ ही हुआ। कोई तो एक बच्चा होगा जो यहाँ पे वो सब नहीं सोच रहा है, वो तो लगा हुआ है, ये मान के लगा हुआ है कि यहाँ पर जो है आपका April एंड में पेपर होने वाला है, ठीक है, तो वो आपसे आगे निकल जाएगा, ठीक है। तो ये गलती मत करो, आप अननेसेसरी जो है अपने यहाँ पर मेंटल पीस को ब्रेक मत करो, ठीक है। जस्ट कीप स्टडिंग, पढ़ाई करते रहो, तो उससे आपको नुकसान कभी नहीं होगा, ठीक है। अगर आप यहाँ पर इधर उधर कुछ भी करोगे तो उससे आपकी कंपटीशन आपसे आगे निकलेगी, इसके चांसेस बनते हैं, ठीक है। और let us not give, uh, our competition that chance. Okay, मुझे, मुझे लिटरली नहीं पता कि क्या होने वाला है, ठीक है। तो there is no way that I can comment on it, ठीक है। Uh, the complete set of real x satisfying this inequality is how much, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमने जब एफ एक्स के बारे में डिस्कशन किया था तो एफ एक्स के बारे में कुछ बोला था क्या कि एफ एक्स ऐसा नहीं होना चाहिए, वैसा नहीं होना चाहिए, ऐसा तो कुछ मैंने बोला नहीं था, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, यही है, इसको एफ एक्स मान के सॉल्व करेंगे। तो हम फिर से लेस देन वाला क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, मतलब ये इंटरसेक्शन वाला केस हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे, ठीक है। हमारा केस वन क्या होगा, हमारा केस वन होगा कि आपका जो एफ एक्स है ना, मतलब मॉड के अंदर वाली क्वांटिटी, मॉड के अंदर वाली क्वांटिटी जो है आपकी वो कैसी हो जाए, वो माइनस वन से एक तो बड़ी हो जाए। याद आ रहा है यहाँ पर दो केसेस आपके कैसे बनते हैं, माइनस, माइनस ए से बड़ा होना चाहिए, है ना, और ए से छोटा होना चाहिए। तो आपका केस वन बनेगा कि माइनस वन से बड़ा हो जाए, और केस टू बनेगा कि mod of x minus one minus one should be less than और इक्वल टू वन, ठीक है। इनको सॉल्व करेंगे तो कुछ ना कुछ यहां पर बनना चाहिए। अब ये जो आपका एक्सप्रेशन है ये क्या बोल रहा है, ये आपका एक्सप्रेशन बेसिकली क्या बोलता है कि one one minus one minus one cancel करो, एक्स माइनस वन का मॉड जो है वो ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो सॉल्व करो। तो ये मैं क्यों सॉल्व करूं, ये बोल रहा है मुझे कि केस वन बोल रहा है कि आप एक्स माइनस वन का मॉड ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो सॉल्व करो, तो मैं बोलूंगा यार मॉड की वैल्यू है जीरो से बड़ी आती है हमेशा, जीरो या जीरो से बड़ी आती है, बिल्कुल सही बात है। तो मैं बोलूंगा कि यहाँ तो x belongs to R answer निकल कर आ रहा है, आगे सॉल्व करने के लिए कुछ है ही नहीं। एक्स कुछ भी डालो यहाँ पे इस केस को चल जाएगा, एक्स कुछ भी डालो इस केस को यहां पर ये डेफिनेटली चल जाएगा, ठीक है। ओके, अगर हमारे पास में ये बनता है तो ग्रेटर देन माइनस वन वाली कंडीशन बनती तो लेस देन वन वाली कंडीशन के साथ में क्या हो रहा है, यहां पर हमारे पास में अब एक और स्टेप बेसिकली इनकॉर्पोरेट हो रहा है। अब मुझे यहां पे लेस देन वाली एक और इनइक्वालिटी सॉल्व करनी पड़ेगी। So we started off with that idea, वहां से हमने यहाँ पे केस टू बनाया। अब केस टू के भी दो केसेस बनेंगे, केस 2.1 एंड केस 2.2, ठीक है। तो यहाँ पे केस 2.1 क्या बनेगा, है ना, आपका जो एक केस बनेगा यहां पर केस 2.1, है ना, केस 2.1 आपका बनेगा कि आपको इस मॉड को लेस देन अगर लेस देन और इक्वल टू अगर 2 करना है तो आप यहां पर बोलोगे कि वो जो वैल्यू है वो बड़ी हो जाए माइनस टू से, या फिर आप यहां पे केस 2.2 बोलोगे कि वो वैल्यू छोटी हो जाए 2 से, ठीक है, और 2 से 3 से, 2 से, ठीक है, 3 तो सॉल्व करके आएगा ना यार, एक कदम आगे कहां जा रहा है दिमाग। ऑलराइट, सो यहां पर क्या होगा, यहां पर आएगा आपका इसमें x should be greater than और इक्वल टू माइनस वन, और यहां से आएगा आपका x should be less than और इक्वल टू 3, और केसेस का ऑब्वियसली क्या करते हैं हम, इंटरसेक्शन, तो इनका इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन, हाँ यस, इनका इंटरसेक्शन करेंगे। एक केस बोल रहा है कि माइनस वन से बड़ा होना चाहिए और एक केस बोल रहा है 3 से छोटा होना चाहिए, तो इंटरसेक्शन क्या आएगा, माइनस वन और 3 के बीच में, और इन दोनों का भी हमें इंटरसेक्शन करना है <laughs> याद है ना, इन दोनों का भी इंटरसेक्शन करना है। तो इसका आंसर तो आया कुछ भी ले लो, इसको हमने सॉल्व किया तो इनका यहां पे फाइनल आंसर निकल कर आया केस 2 का, ये केस 2 का आंसर बता रहा हूं, माइनस वन से लेके 3। तो ये बोल रहा है कि नहीं केवल माइनस वन से लेके 3 चाहिए मुझे, ये बोल रहा है कुछ भी दे दो मेरे को चलेगा। तो दोनों की बात अगर माननी है तो इसको दूसरे वाले को यहाँ पे मानना पड़ेगा, इसके नखरे ज्यादा हैं, इसके तो कोई नखरे ही नहीं है, बोल रहा है कुछ भी दे दो, ठीक है। ये बोल रहा है नहीं नहीं माइनस वन से लेके 3 के वैल्यूज मैं यहाँ पे एक्सेप्ट करूंगा, ठीक है। So B becomes our correct answer, ठीक है। ऑलराइट, चलो, so one more question, let us do this as well, ठीक है। एक्स क्यूब माइनस वन का मॉड जो है वो ग्रेटर देन और इक्वल टू 1 माइनस एक्स होना चाहिए। एक्स क्यूब माइनस वन का मॉड जो है ग्रेटर देन और इक्वल टू 1 माइनस एक्स होना चाहिए। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे? मेरे ख्याल से अब सारे बच्चों के दिमाग में बत्ती जल गई होगी, नहीं जली तो यहां पर अभी क्या कर रहे हो, इतने देर से मेहनत कर रहे हैं, डेढ़ घंटा हो गया यहां पे मेहनत करते हुए, ठीक है। कि यहां पर अब मेरे पास में राइट साइड में कांस्टेंट नहीं है, तो अभी जो मैं यहां पे आपके साथ में इतने आसानी से केस वन केस टू क्रिएट करके डिस्कशंस कर रहा था, वो अब यहां पे वो वाला डिस्कशन नहीं हो पाएगा। आसान तो अभी भी है ये क्वेश्चन, है ना, ऐसा नहीं कि ये क्वेश्चन आसान नहीं है, लेकिन अब वो तरीका नहीं इस्तेमाल कर पाऊंगा जो अभी हमने यहाँ पे थ्योरी में पढ़ा है, क्योंकि थ्योरी में हमने यहाँ पे ए के साथ में चीजें पढ़ी ना, ए मतलब एक कांस्टेंट वैल्यू के जैसा हमने उसको इमेजिन करके सॉल्व किया है, ठीक है। तो अगर मैं उसको उस तरह से सॉल्व नहीं कर सकता तो एक ही तरीका बचता है कि मैं यहाँ पे मॉड फ्री एक्सप्रेशंस क्रिएट करके अपने सॉल्यूशन को आगे बढ़ाऊं, ठीक है। सो मॉड फ्री एक्सप्रेशंस कैसे बनेंगे, मॉड फ्री एक्सप्रेशंस, ठीक है, क्या ही कर सकते हैं, देखो अब एक ही बात बार बार हो रही है, है ना <laughs> जैसे एक ही बात बार बार होती है तो बोरियत हो जाती है, लेकिन अच्छी बात इसके अंदर क्या है, कि अब हमें चीजें जो है ऐसे सरप्राइजिंग कभी नहीं लगेंगी। अगर हमने इतनी प्रैक्टिस लेक्चर में ही कर ली है ना, जेपीपी तो अलग से अभी आपके होने बचे हैं, ठीक है, मॉडलस के अभी हमने दो लेक्चर किए, तीसरा लेक्चर भी होगा, उसके बाद में आपका जेपीपी भी होगा, ठीक है। तो आपके दो जेपीपीज बच्चों मैंने ऑलरेडी प्लान कर दिए हैं। One has only wavy curve method वाले questions and another has only modulus वाले क्वेश्चंस, ठीक है। तो उसके लिए लेकिन आपको पहले मॉडुलस का कल का लेक्चर देखना पड़ेगा, उसके बाद मॉडुलस वाला जेपीपी आप सॉल्व करना स्टार्ट करना, ठीक है, और फिर उसके सॉल्यूशंस आपके साथ में मैं शेयर करूंगा, डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो यहां पर दो ही केसेस यहां पर बन सकते हैं बच्चों कि आपका मॉड या तो प्लस के साथ में ओपन होगा या फिर माइनस के साथ में ओपन होगा। इसका एक ही क्रिटिकल पॉइंट है वन, तो वन के राइट में आप यहाँ पे प्लस के साथ में ओपन कर लो। So x cube minus one is greater than और equal to one minus x, इसको हम सॉल्व करके देखेंगे क्या हो रहा है। और वन के लेफ्ट में नेगेटिव के साथ में ओपन करो तो minus x cube plus one is greater than और equal to one minus x, इसको हम सॉल्व करेंगे। तो यहां से तो वन वन कैंसिल होकर काफी आसानी से सॉल्यूशन निकल कर आएगा, ऐसा लग रहा है। आप अगर इसको राइट हैंड साइड में ले जाओगे तो आपके इसमें आएगा x cube minus x, x cube minus x बनेगा, लेकिन वो लेस देन वाली साइड बनेगा। तो इस तरह से लिख लेते हैं इसको, लेस देन वाली साइड बनाना ही है, तो हमने अपना साइन इस तरह से लगाया। ऑलराइट, तो यहां पे ये फैक्टराइज हो जाएगा। फैक्टराइज होकर क्या हो रहा है, x into x minus one into x plus one, this has to be less than और इक्वल टू जीरो, है ना, ऐसे कुछ हमारे पास में एक्सप्रेशन क्रिएट हो रहा है। और ये जो है यहां से अगर मैं अपना वेवी कर्व मेथड बनाऊंगा तो क्या बनता है, यहाँ पे दिख रहा है सारे बच्चों को। Alright, so I guess this is visible. Alright, तो हमारे पास में क्या है, माइनस वन है, जीरो है और वन है। So plus minus plus minus, सारे के सारे क्रिटिकल पॉइंट्स हम यहाँ पे अपने आंसर में इंक्लूड कर सकते हैं। मुझे चाहिए माइनस वाले वैल्यूज, तो मतलब जीरो से लेके वन, जीरो से लेके one is the first selection and minus one से छोटा इज द सेकंड सिलेक्शन। और इंटरेस्टिंगली इनफ हम एक्चुअली वन से छोटे ही केसेस सॉल्व कर रहे थे और हमें यहां पर जो दोनों के दोनों आंसर्स मिले हैं वो वन या वन से छोटे ही हैं, ठीक है। तो ये भी हम इंक्लूड करेंगे अपने पॉसिबिलिटी में, ये भी हम इंक्लूड करेंगे अपनी पॉसिबिलिटी में, ठीक है। ऑलराइट, एंड देन अगर मैं इसको सॉल्व करूंगा तो क्या होगा, इसको सॉल्व करते समय आपको क्या करना पड़ेगा, सब कुछ लेफ्ट हैंड साइड में लेके आऊं तो हो जाएगा x cube plus x minus two has to be greater than or equal to zero। सब कुछ लेफ्ट हैंड साइड में लेके आऊंगा तो ऐसा कुछ बनेगा। Now you have to solve a cubic, you have to factorize a cubic. तो क्यूबिक फैक्टराइज करते समय आपको इसके रूट ढूंढने की जरूरत पड़ती है। जैसे कि यहां पर आपको दिखाई दे रहा है कि x इक्वल टू वन इसका रूट है, वन अगर आप यहां पे सब्स्टिट्यूट करोगे तो यहां पर ये सेटिस्फाई कर जाएगा। वन इसका रूट है, लेकिन वन के अलावा इसके और भी कोई रूट आ रहे हैं क्या, वो तो आप जब तक फैक्टराइज नहीं करोगे आपको पता नहीं चलेगा, ठीक है। तो for that I will use x minus one as a factor to factorize it, ठीक है। सो x माइनस वन इसका फैक्टर होगा अगर x इक्वल टू वन इसका रूट है, तो ये इसको क्या बोलते हैं हम, फैक्टर थ्योरम। फैक्टर थ्योरम है ये जो हम यहाँ पे बचपन में रिमाइंडर थ्योरम और फैक्टर थ्योरम पढ़ते हैं, वो वाला नॉलेज यहां पे मैं इस्तेमाल कर रहा हूं कि वन डालकर अगर जीरो होता है ये एक्सप्रेशन तो x माइनस वन मेरा फैक्टर होता है, और x माइनस वन अगर मेरा फैक्टर है तो I can write this entire expression using x minus one, ठीक है। कैसे, यहां पर मैं x माइनस वन के अंदर क्या मल्टीप्लाई करूंगा तो x क्यूब बनेगा, x स्क्वायर मल्टीप्लाई करूंगा तो x क्यूब बनेगा।
फिर उसके बाद फिर से यूजिंग x माइनस वन, अगर मैं अगला टर्म क्रिएट करना चाहूं तो मैं यहां पर देखता हूं कि यहां पे एडिशनली माइनस एक्स स्क्वायर बन चुका है, लेकिन ऊपर तो एक्स स्क्वायर है ही नहीं। तो यहां पे अगर माइनस एक्स स्क्वायर बनाए तो मैं एक्स स्क्वायर कैंसिल करवाने के बारे में सोचूंगा, तो मैं यहां पे प्लस एक्स मल्टीप्लाई करूंगा, ठीक है। तो यहां से एक्स क्यूब बन गया, यहां से माइनस एक्स स्क्वायर बना, यहां से प्लस एक्स स्क्वायर बना, x square x square cancel हो गया, अभी हम खुश हो गए। लेकिन अब आगे चल के क्या करना पड़ेगा, देखो मुझे यहां पर क्या देखना है कि भाई आपका यहां पे माइनस एक्स बना है, लेकिन मुझे तो प्लस एक्स चाहिए। तो मैं अब अगले वाले एक्सप्रेशन से प्लस एक्स बनाने के लिए क्या लिखूंगा यहां पे, तो मैं यहां पे टू लिखूंगा, क्योंकि यहां से माइनस एक्स बनेगा, यहां से टू एक्स बनेगा, तो दोनों मिलके एक्स बन जाएंगे। एंड जब मैं ये काम कर रहा हूं तो ये ऑटोमेटिकली माइनस टू भी क्रिएट हो गया। दिस विल ऑलवेज हैपन. ये जो लास्ट वाला कांस्टेंट है ये ऑटोमेटिकली हर बार मैनेज होगा अगर आपने अपना फैक्टर सही चुना हुआ है तो, ठीक है। तो मुझे तो यहां पे बड़ा कॉन्फिडेंस था कि x माइनस वन इसका फैक्टर होना चाहिए, इसलिए यहां पर ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन मैंने x माइनस वन की मदद से लिख दिया है। तो अब x माइनस वन आपका फैक्टर है, इसलिए कॉमन निकल आएगा। तो x माइनस वन अगर आप यहाँ पे कॉमन निकालोगे तो आपके इसमें बचेगा क्या, x माइनस वन कॉमन निकाल के आपके इसमें यहाँ पे बचेगा x square plus x plus two, x square plus x plus two, ठीक है। अब ये बात समझने वाली है यहां पर इंपॉर्टेंट, ये बात यहां पर समझने वाली है कि आपका जो x square plus x plus two है ना, ये ऑलवेज पॉजिटिव क्वांटिटी है। कैसी क्वांटिटी है? ऑलवेज पॉजिटिव क्वांटिटी है। हमने अभी यहाँ पे जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्लास इलेवंथ में अभी पढ़ा नहीं है, लेकिन तब भी आपने क्लास टेंथ में डिस्क्रिमिनेंट नाम की एक चीज देखी होगी। इस क्वाड्रेटिक का जो डिस्क्रिमिनेंट है वो नेगेटिव है, b square minus four a c. और कभी भी आपको यहाँ पे डिस्क्रिमिनेंट अगर नेगेटिव होता है और एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट अगर पॉजिटिव होता है, जैसे यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है वन, जब भी डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव होता है और एक्स स्क्वायर का coefficient and coefficient of x square is positive, ठीक है, तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन जो है आपको यहां पे इंप्लाई क्या करता है वो आपने यहां पे पता कर लेना चाहिए। ये बेसिकली कॉम्बिनेशन आपको इंप्लाई करता है कि आपका जो क्वाड्रेटिक है वो हमेशा पॉजिटिव होगा, ठीक है, implies quadratic is always positive, ठीक है। ये क्यों है इसका डिटेल डिस्कशन हम क्वाड्रेटिक वाले चैप्टर के अंदर करना ही है। अगर किसी को पहले से पता है तो बहुत ही बढ़िया बात है, कॉन्ग्रेचुलेशंस, ठीक है। अदरवाइज आप इतना ध्यान तो रख ही लो। तो जैसे मुझे पता चला कि ये क्वाड्रेटिक जो है ऑलवेज पॉजिटिव है, तो ऑलवेज पॉजिटिव वाली क्वांटिटी को मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करके वेस्ट कर सकता हूं, और उसीलिए हम यहां पर अब अगला स्टेप बड़ी आसानी से लिख सकते हैं, which is x minus one is greater than और इक्वल टू जीरो, मतलब आपका x has to be greater than और इक्वल टू वन। बात समझ में आई? यहां पर यह बात अभी के लिए आप बस नोट डाउन करके स्टार मार्क करके लिख लो, है ना, क्योंकि इसका लॉजिक मैंने आपके साथ में एकदम डिटेल में डिस्कस किया नहीं है, क्वाड्रेटिक के बारे में करेंगे, लेकिन अभी के लिए क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए नॉलेज जरूरी है, तो इसको लिख लें सारे बच्चे।
तो हमारे पास में जो सेकंड सॉल्यूशन निकल कर आता है that is x is greater than और इक्वल टू 1। यहां पर हमारे पास में क्या आता है, माइनस वन से छोटा हो सकता है, जीरो और वन के बीच में हो सकता है। लेकिन अब ग्रेटर देन और इक्वल टू 1 मतलब 1 भी हम यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं, तो इस बार आप मर्जिंग कर सकते हो। लास्ट क्वेश्चन में मैंने आपको बोला था कि मर्ज मत कर देना 1 को गलती से भी, इस क्वेश्चन में बोला था, याद आ रहा है, ठीक है। इस क्वेश्चन में मैंने बोला था कि थ्री बाय फोर से 1 और 1 से इंफिनिटी आपके यहाँ पे अलग अलग ही रहेंगे, इनको मर्ज करके आप सी आंसर नहीं दे सकते क्योंकि यहाँ पे 1 अलाउड नहीं था। लेकिन इस क्वेश्चन में 1 अलाउड आ रहा है, ठीक है। यहां पर भी 1 अलाउड आ रहा था क्योंकि ये इक्वल टू अलाउड था, तो यहाँ पे भी 1 हम इंक्लूड करने वाले थे, और यहाँ पर भी ग्रेटर देन और इक्वल टू 1 आया तो यहाँ पर भी 1 आपका अलाउड है। तो आपका ओवरऑल आंसर क्या बनना चाहिए फिर, एक पोर्शन आ रहा है आपका माइनस इंफिनिटी से माइनस वन, एक पोर्शन आ रहा है माइनस इंफिनिटी से minus one, minus one included union, एक पोर्शन आ रहा है आपके यहाँ पे 0 से लेके 1, दोनों इंक्लूडेड, और एक पोर्शन आ रहा है आपके यहाँ पे 1 से लेके infinity which is again included, ठीक है। तो अब सबको अगर मैं मिला दूंगा तो मेरा आंसर क्या बन जाएगा, इन दोनों को मर्ज कर दूं, ठीक है, तो मेरा आंसर बनेगा माइनस इंफिनिटी से माइनस वन यूनियन 1 से लेके इंफिनिटी, ठीक है। ऐसे कुछ यहाँ पर आपका फाइनली आंसर क्रिएट होना चाहिए, माइनस इंफिनिटी से माइनस वन एंड, uh, ओके, मर्ज करूंगा तो ये आएगा कि ओ हो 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 हो, मर्ज करूंगा तो जीरो आएगा ना यहाँ पे, हाँ, मतलब बेसिकली 0 से लेके 1 और 1 से लेके इंफिनिटी को हमने मर्ज कर दिया तो 0 से लेके इंफिनिटी हमारे यहाँ पर फाइनल आंसर क्रिएट होना चाहिए। A becomes our correct answer. Clear हुआ सारे बच्चों को, इज दैट राइट? क्लियर हो गया। तो इस, इसी के साथ में हमने यहाँ पर जो है अपने दो इंपॉर्टेंट पोर्शंस मॉडुलस के बारे में समझ लिए हैं, ठीक है। वी अंडरस्टूड कि यहाँ पर हमारा जो इक्वालिटी है वो कैसे सॉल्व होता है और इनइक्वालिटीज कैसे सॉल्व होती है। इनइक्वालिटीज के बारे में हम डिस्कशंस अपने कल के लेक्चर में भी करेंगे, जहां पर हम प्रॉपर्टीज ऑफ modulus function पढ़ने वाले हैं। क्या पढ़ने वाले हैं? प्रॉपर्टीज ऑफ modulus function, ठीक है। तो उसको भी मिस आउट नहीं करना है। और क्या करने वाले हैं कल के लेक्चर में, हम डोमेन के क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। We will now try to find domain of some functions, क्योंकि हमने अब modulus function की इनइक्वालिटी सॉल्व करना सीख लिया है, ठीक है। सो इसका इंपॉर्टेंस आपको नेक्स्ट लेक्चर में क्लियर होगा, ठीक है। सो अगर आपको यहाँ पर आ, सही हो गया आपका, बहुत ही बढ़िया बात है। आपको अगर लेक्चर पसंद आया तो लाइक कर दिया करो, है ना, और साथ ही साथ यहाँ पर रेगुलर रहो यार, है ना, क्योंकि आपके साथ में यहाँ पे सभी एजुकेटर्स बड़े मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। अश्वानी सर आज थोड़े से बीमार है इसलिए उनका सेशन नहीं हो पाया, बट ये कवर अप हो जाएगा फॉर श्योर, क्योंकि हमने प्लान इस तरह से किया है कि आपको कोई भी सेशन जो है मिस नहीं हो, कवर अप हो जाए, ठीक है। सो आपका जो क्लास इलेवन का शेड्यूल है सिक्स, सेवन थर्टी और नाइन, आपका इस तरह से फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के डेढ़ डेढ़ घंटे के स्लॉट्स हमने यहाँ पे डिसाइड करके रखे। नमो सर, अश्वानी सर और मैं यहाँ पर आपके लेक्चर्स लेते हैं, राइट। और आपके जो ट्वेल्थ के सेशंस हो रहे हैं वो डेढ़ बजे से स्टार्ट हो जाते हैं। सो जयंत सर, अनुपम सर और निशांत सर इस ऑर्डर में आपके फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स की क्लासेस लेते हैं। अगर आप इनको भी देख रहे हैं तो बहुत ही बढ़िया बात कर रहे हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ पे जो है एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाना चाहते हैं, अगर आप यहाँ पे जूनियर क्लासेस में नाइन टेंथ वाले अगर बच्चे हैं तो, तो आप यहाँ पर दोनों भी देखो, क्या टेंशन है, ठीक है। आपको तो यहाँ पर समझने की बात है, लेकिन पहले इलेवंथ फोकस कर लेना अगर आप जूनियर क्लासेस में हो तो, क्योंकि इसका नॉलेज आगे वाले एजुकेटर्स जो हैं वो ऐसे ही कर लेते हैं कि ये सोच के कि आपको तो आता ही होगा ये, ठीक है। ऑलराइट, सो यार ये शेड्यूल हम फॉलो करेंगे, ठीक है, this is very important for us. आप भी यहाँ पर जो है इसी को अच्छे तरीके से फॉलो करते रहें, आपके यहाँ पे पूरी JEE की तैयारी बहुत जल्दी कंप्लीट होने वाली है। और live daily dot M E slash JEE को तो आपने अभी तक पिन नहीं किया तो बहुत गुनाह कर रहे हो, अ, क्योंकि इसके ऊपर आपको फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के सारे के सारे चैप्टर्स ऑलरेडी मिलेंगे। लेकिन यहाँ पर जो आपके वन डॉट ओ टू डॉट ओ के लेक्चर्स है वो हैं। अ, अगर आप यहाँ पर, अ, जो है स्टूडेंट, अ, अभी 2023 एस्पिरेंट्स हैं और अगर आप यहाँ पे 2022 एस्पिरेंट तो, तो आपने यहाँ पे लाइव सेशंस के ऊपर ज़्यादा डिपेंड करना चाहिए, क्योंकि एक साथ देखने से थोड़ा सा नुकसान तो होता है। लेकिन अगर जैसे कोई ड्रॉपर है, है ना, या फिर जो 2021 एस्पिरेंट है, तो उनके पास तो समय वैसे भी नहीं है, है ना, वो यहाँ पे थ्री डॉट ओ एंड होने का वेट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। सो वो यहाँ पर जाके जो पुराने लेक्चर्स है उनको भी देख सकते हैं, ठीक है, and that will give them some idea कि यार यहाँ पे हम कैसे, and those are also very good, those are also very good. लेकिन यहाँ पे थ्री डॉट ओ में हमने जो यहाँ पे चेंजेस किए हैं, उससे आपकी लर्निंग डेफिनेटली बेटर होगी, लर्निंग आपकी ज़्यादा बेटर होगी। जेपीपीज जो हमने यहाँ पे इंक्लूड किए हैं उनको आपने सॉल्व खुद से करना है, डोंट मेक अ मिस्टेक कि आप डायरेक्टली जेपीपी सेशन में आके सॉल्यूशन देखना स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है। आपको पहले हम जो पीडीएफ देंगे जेपीपी के, जैसे कि मैंने सेट में भी आपको पहले पीडीएफ दिया था, अगर आप वो खुद से नहीं कर रहे हो तो फिर तो वो सेशन आपके लिए वेस्ट है एक तरीके से, क्योंकि आपने क्वेश्चन देखा, क्वेश्चन अच्छा है कि नहीं है आपको पता ही नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन अच्छा है कि नहीं है ये तो तब पता चलेगा जब आपसे बनाए कि नहीं बनाए। अगर आपसे नहीं बनाए तो वो आपके लिए अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, तो आप उसको सॉल्यूशन देखोगे तो आपको कुछ लर्निंग मिलेगी, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर खुद की मेहनत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। एंड uh, अगर आप यहाँ पे एक कदम आगे बढ़ाना चाहते हो सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म के ऊपर, तो सारे एजुकेटर्स आपकी हेल्प करने के लिए रेडी हैं ही हैं। वहाँ पे आपको जो है इंटरेक्टिव माहौल में सब कुछ पढ़ने के लिए मिलता है। आपके वहाँ पे जो टेस्ट सीरीज चल रही है, जो डाउट क्लियरिंग सेशंस हो रहे हैं, वो फर्दर आपकी हेल्प करते हैं, ठीक है। And this is something that you should definitely remember, if you want to be the best then you need to learn from the best, ठीक है। और यहाँ पर जो आपके एजुकेटर्स, आपको जो पूरी टीम नजर आ रही है, 1 से लेके 1000 तक आप कोई सी भी रैंक बोलो, है ना, आपके यहाँ पे एजुकेटर्स का जो ग्रुप है उन्होंने उस रैंक को डेफिनेटली पढ़ाया होगा, वो रैंक निकाली हुई होगी अपने बच्चों के साथ में मिलकर, ठीक है। So that is the confidence that Unacademy subscription educators have, है ना, and that is the experience that Unacademy subscription educators have. और इसलिए यहाँ पर जो है, जो आपकी जो यहाँ पर प्राइस की बात कई बार बच्चे कर लेते हैं, वो डेफिनेटली, डेफिनेटली बहुत ज़्यादा, अ, जेन्युइन है, क्योंकि यहाँ पर आप जब सोच रहे हो तो आपके पास में यहाँ पे क्योंकि बैचेस के ऊपर भी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, you are not joining a particular batch जो इस डेट को स्टार्ट हुई या फिर उस डेट को स्टार्ट हुई है। ऑल्दो इट इज सजेस्टेड कि आपने एक बैच ज्वाइन करके उसको फॉलो करना चाहिए अच्छे तरीके से, but you have all the options to, uh, go for multiple batches, multiple learnings, ठीक है। सो आप यहाँ पे सोच सकते हो कि जैसे आपने, uh, कोटा के मल्टीपल कोचिंग्स को एक साथ ज्वाइन कर लिया, joining Unacademy subscription is literally like joining multiple coachings of, uh, Kota and all over India at the same time, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर जैसे कि वाइब्रेंट हो गया, न्यू-, न्यूक्लियस हो गया, बंसल हो गया, है ना, Unacademy JEE की टीम हो गई, सब के सब यहाँ पर जो टीम से आपको एक साथ मिलते हैं, ठीक है। तो ऐसा इसके पहले कब हुआ था? और मेरे ख्याल से रिजल्ट यहाँ पर जो है आपको ये सारी बातें बता भी रहा होगा कि यार ये वाकई बहुत बढ़िया तरीके से वर्क कर रहा है, ठीक है। आप भी एक बार जो है अनअकैडमी का ऐप तो इंस्टॉल कर ही लो। यहाँ पर आपको जो है ओपन करने पर दो पॉसिबिलिटीज मिलेंगी। आप यहाँ पे जो है, आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी ऑप्ट कर सकते हो अगर आपको यहाँ पर जो है एक प्रॉपर मेंटर चाहिए, पूरा प्लानर चाहिए, ठीक है, then iconic subscription provides a lot more facilities. लेकिन एकेडमिकली आपका जो प्लस है वो भी सफिशिएंट है and that is what you can go for. आप अगर यहाँ पे uh, समीर लाइव के साथ में ज्वाइन करोगे आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा and you can decide the duration कि आप कितना ज्वाइन करना चाहते हो। जो आपको यहाँ पे सबसे ज़्यादा uh, एक तरीके से यूजफुल uh, लगेगा ड्यूरेशन वो कौन सा है जो सबसे लंबा है, ठीक है, क्योंकि उस केस में आपको क्या है, आपके ऊपर जो है पढ़ाई एकदम से पूरी कंप्लीट करने का प्रेशर नहीं है, ठीक है। You will have all the time that you have to complete the JEE syllabus, ठीक है। तो आप अगर यहाँ पे इलेवंथ में है या फिर जूनियर क्लासेस में है तो आप यहाँ पे दो साल के सब्सक्रिप्शन के साथ में पढ़ाई करना स्टार्ट करो। टेंशन लेके पढ़ाई करना मत स्टार्ट करो कि एक साल के लिए एक साल में सब कुछ करेंगे, ऐसा होता नहीं है, ठीक है। एक महीने में तो बिल्कुल नहीं होता है, <laughs> बहुत सारे बच्चे एक महीने का सब्सक्रिप्शन भी लेते हैं, ठीक है, लेकिन वो उनके लिए होता नहीं है, है ना। जो ग्यारहवीं बच्चे हैं उनके लिए एक महीने का सब्सक्रिप्शन थोड़ी है, एक महीने का सब्सक्रिप्शन तो उसके लिए जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन में अब यहाँ पे जो है बिल्कुल ही मई अटेम्प्ट की तैयारी करना चाह रहे हैं और वहाँ पे क्रैश कोर्सेज जो चल रहे हैं उसको अटेंड करना चाह रहे हैं, ठीक है। सो वो बहुत ही अलग यूज केस है, लेकिन क्योंकि वो पॉसिबल है, उस तरह के बच्चे एग्जिस्ट करते हैं, इसलिए यहाँ पर आपको मिलेगा, लेकिन वो सजेस्टेड नहीं होता है क्योंकि उसके अंदर आपकी पर मंथ कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। ऑलराइट, सो दैट्स इट। मेरे ख्याल से आपको जो बेसिक इन्फॉर्मेशन थी मैंने दे दी है, आपको जो पढ़ाना था वो तो मैंने पढ़ा दिया। And one more last USAT आपको बच्चों होने वाला है, this is the final USAT. इसके पहले कई सारे आपके यहाँ पर जो है Unacademy के स्कॉलरशिप असेसमेंट टेस्ट हुए हैं, जिसकी मदद से कई सारे बच्चों ने जो है अपना सब्सक्रिप्शन जो है यहाँ पे जो है जीता है, एक तरीके से कहना चाहिए, है ना, because of their academic excellence. लेकिन आप भी यहाँ पर अगर एकेडमिकली बहुत स्ट्रॉन्ग है तो आप यहाँ पर अपना जो एटीन्थ April को होने वाला यूसैट है उसको दें, है ना। That is the final USAT. उसके बाद में स्कॉलरशिप टेस्ट अभी इस साल नहीं होने वाली है, ठीक है। Alright, and that's it for the day. Keep supporting, keep sharing, keep liking, है ना। और हमारे सभी एजुकेटर्स को आप यहाँ पे जो है कनेक्टेड रह सकते हो हमारे साथ में फर्दर ऑन इंस्टाग्राम। मेरे साथ जुड़ना चाहते हो तो समीर अंडरस्कोर I D R के साथ में आप मुझे ढूंढ सकते हैं, ठीक है। तो आज के सेशन में इतना ही रखते हैं बच्चों। Take care, bye bye, hope you enjoyed this and you learn a lot in this particular session, ठीक है। चलो बाय बाय।